Hey guys, what's up, कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के इस session में। हम कर रहे हैं fast track taxation for CA intermediate May 23 और आज इसका फिफ्टी फोर्थ session है। Fifty fourth session input tax credit, और आज input tax credit का फोर्थ लेक्चर है। अ, जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं, आप लोग चैट बॉक्स, आप लोग यहाँ पर मेरी, अ, ये इन्फॉर्मेशन देख सकते हो मेरे बारे में थोड़ी बहुत। और ये हमारा शेड्यूल है, रोज रात को 9 बजे मई 23 वाले स्टूडेंट्स के लिए unacademy, unacademy CA YouTube channel पर मैं Fast Track Taxation वाली क्लासेस आपके लिए ले रहा हूँ। Consistently since sixteenth of January, sixteenth of January से लगातार क्लासेस आपकी चल रही हैं, एक दिन की भी छुट्टी नहीं हुई है, कमाल की बात है। और फिर नवंबर 23 वाले स्टूडेंट्स के लिए unacademy प्लस पर एकाग्रता बैच चल रहा है मंडे टू सैटरडे दोपहर को 12 बजे, राइट। मई 23 के स्टूडेंट्स के लिए एक Strategy Session लिया था और उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और, अ, जितने भी सेशंस मैंने यहाँ पर अभी तक लिए हुए हैं Fast Track बैच के, उसकी एक प्रॉपर Playlist है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, so you can check it out. और जो भी यहाँ पर मैं नोट्स यूज करता हूँ उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, you can check that out as well, right. Input tax credit हम लोग कर रहे थे और हम लोगों को करना है I think page 227 section 18 से हम लोगों को स्टार्ट करना है, ठीक है। आज सेक्शन 18 से स्टार्ट करना है, यस। तो सेक्शन 18 वन और 2, section 18 availability of credit in special circumstances, ठीक है। तो 4-5 स्पेशल सर्कमस्टांसेस है, उनमें किस तरह से क्रेडिट मिलता है, किस तरह से क्रेडिट यूटिलाइज किया जा सकता है और किस तरह से क्रेडिट अवेल किया जा सकता है, उसके बारे में ये वाला सेक्शन बात करता है। बड़ा इंटरेस्टिंग है, बहुत ही आसान है और बहुत सारे क्वेश्चंस इससे एग्जाम में आते हैं और हम लोग यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक। Section 18 contains 6 subsections. Each subsection talks about the rules for availability of credit in certain se-, special situations. ठीक है, हम सबसे पहले बात करते हैं सेक्शन 18 सबसेक्शन 1 की और साथ ही साथ सबसेक्शन 2 के बारे में भी बात करेंगे। ITC availment for newly registered persons and time limit. तो सेक्शन 18(1 बात करेगा about the availment of ITC for newly registered persons, जो नए-नए लोग रजिस्टर हुए, ठीक है। And section 18 subsection 2 talks about the time limit for availing ITC. ITC, uh, avail करने के बारे में बात करेगा, ये टाइम लिमिट कब तक आप अवेल कर सकते हो उसके बारे में सेक्शन 18 सबसेक्शन 2 बात करेगा। Along with that we have rule 40 which prescribes certain other conditions, उसको भी हम लोग देखेंगे। A comprehensive reading of sections 18.1, 18.2 and rule 40 gives us the following conclusions. ठीक है, तो पूरा मैं आपको 18.1, 18.2, रूल 40 नहीं पढ़ा रहा हूँ। कॉम्प्रिहेंसिव अगर उसकी रीडिंग करोगे आप लोग सब कुछ मिला जुला कर, तो ये एक टेबल बनाई हुई है, इस टेबल से आपको सारी की सारी चीजें समझ में आती जाएँगी। ठीक है, आओ देखो, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं उन लोगों के बारे में जो लायबल टू रजिस्टर हो गए। आराम आराम से समझना। सपोज मैं सप्लायर हूं, ठीक है, I am not liable to get registered क्योंकि मेरी जो टर्नओवर है वो 10 लाख, 20 लाख या 40 लाख रुपए से कम है, ठीक है। अच्छा, रजिस्ट्रेशन वाले चैप्टर तो हमने किया नहीं है अभी, तो ठीक है, 20 लाख और 40 लाख, ठीक है, 10 लाख वाला तो आपको मालूम ही नहीं है, लेकिन 20 लाख 40 लाख आपको मालूम है कि सर्विसेज के केस में 20 लाख और उसके केस में जो गुड्स है उसके केस में 40 लाख। इतना हम लोगों ने कई बार बीच बीच में बात किया। Now I am not liable to get myself registered, right. जिस दिन मेरा टर्नओवर 20 लाख या 40 लाख क्रॉस करेगा उस दिन I will become liable to get registered. अगर उस दिन मैं लायबल टू गेट रजिस्टर्ड हो गया तो उसके जस्ट एक दिन पहले जितने भी मेरे पास इनपुट गुड्स, इनपुट सर्विसेज और इनपुट कैपिटल गुड्स पड़े होंगे उसका क्रेडिट मुझे मिल जाएगा, ठीक है। सिंपल सी क्या बात है कि जितना भी जिस दिन मैं लायबल टू गेट रजिस्टर्ड हो गया, कैपिटल गुड्स का नहीं मिलेगा, सिर्फ इनपुट गुड्स और इनपुट सर्विसेज का, इनपुट गुड्स का ही मिलेगा, सर्विसेज वगैरह का भी नहीं मिलेगा, ठीक है। जितन, जिस दिन मैं लायबल टू गेट रजिस्टर्ड हुआ, ठीक, जिस दिन मेरा टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट को क्रॉस किया उससे एक दिन पहले मेरे पास जो भी इनपुट गुड्स होंगे, चाहे वो रॉ मटेरियल के फॉर्म में हो, चाहे वो फिनिश गुड्स के फॉर्म में हो, चाहे वो स्टॉक एंड ट्रेड के फॉर्म में हो, उसका क्रेडिट मेरे को मिल जाएगा, ठीक है। अब इसके लिए कुछ कुछ चीजें हैं, उसी के बारे में हम लोग यहां पर बात करेंगे। तो देखो, persons eligible to take credit कौन? Person who has applied for registration within 30 days from the date on which he becomes liable to registration and has been granted such registration. तो जिस दिन I become liable for registration उसके 30 दिन के अंदर अंदर मुझे रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना होता है। ये हम लोग अगला चैप्टर जब रजिस्ट्रेशन पढ़ेंगे तो वहां पर आपको और बताऊंगा, अभी अभी आप ऐसे ही ध्यान रख लो कि जिस दिन I become liable to get myself registered उसके 30 दिन के अंदर अंदर I have to apply with the department to get myself registered. अगर मैंने 30 दिन के अंदर अंदर अप्लाई किया और मुझे रजिस्ट्रेशन ग्रांट हो गया तो मुझे the day immediately preceding the date from which he becomes liable to pay tax, जिस दिन मैं liable to get registered हो गया उसी दिन I am liable to pay tax, right? तो उससे एक दिन पहले मेरे पास जो भी इनपुट्स हेल्ड इन स्टॉक होंगे, inputs contained in semi finished goods होंगे या inputs contained in finished goods held in stock होंगे। इसको याद करने का तरीका क्या हो गया, आप ऐसे कर लो, raw material, work in progress और फिनिश्ड गुड्स, ठीक है। तो जिस दिन मैं लायबल टू गेट रजिस्टर्ड हुआ, अगर उसके 30 दिन के अंदर अंदर मैंने रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर दिया और मुझे रजिस्ट्रेशन ग्रांट हो भी गया, तो उससे जस्ट एक दिन पहले मेरे पास जो भी raw materials, work in progress या फिनिश्ड गुड्स होंगे उस पर जितना भी मैंने जीएसटी पे किया होगा उसका क्रेडिट मुझे मिल जाएगा। अब इस क्रेडिट को मैं यूटिलाइज कब तक कर सकता हूं, तो ITC to be availed within one year from the date of issue of tax invoice by the supplier, ठीक है। तो टैक्स इनवॉइस जो जो भी जो भी सप्लायर था मेरा, उस सप्लायर ने जो भी सॉरी, हाँ, जो भी सप्लायर था, इनवॉइस की डेट से एक साल के अंदर अंदर मैं gst का क्रेडिट ले सकता हूँ। ठीक है, इनवॉइस की जो भी डेट है, जिन भी इनवॉइसेस पर मैं चाह रहा हूँ क्रेडिट लेना, इनवॉइस की डेट से एक साल के अंदर अंदर मैं क्रेडिट ले पाऊंगा। अभी हम इन सारी चीजों से रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे, तो अभी आप लोग बिल्कुल परेशान मत होना अगर थोड़ी सी थ्योरी आप लोगों को ज्यादा लगती है तो, ठीक है, बिल्कुल परेशान मत होना, will do a lot of questions regarding on this. ठीक है, दूसरा, person who is not required to register but obtains voluntary registration. तो सपोज मैं अपना नॉर्मल गुड्स, uh, सप्लाई कर रहा हूं, I am not liable to get registered, लेकिन मैंने वॉलंटरीली अप्लाई कर दिया कि चलो मैं रजिस्टर करूंगा। ठीक है, तो जिस दिन मुझे रजिस्ट्रेशन ग्रांट होगा, जिस दिन मुझे रजिस्ट्रेशन ग्रांट होगा, जिस दिन मुझे रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिलेगा, नाउ ये केस पहले वाले केस से अलग है। पहले वाले केस में तो मुझे स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन थी that I need to get myself registered. तो जिस दिन स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन अराइज हुई, यानी जिस दिन मैंने अपनी थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस की, उससे एक दिन पहले जितने भी raw materials, work in progress, finished goods होंगे, उसका क्रेडिट मैं अवेल कर पाऊंगा इनवॉइस की डेट से एक साल तक। ठीक है, लेकिन यहां पर क्या है, यहां पर I am voluntarily obtaining registration. तो जिस दिन मुझे रजिस्ट्रेशन ग्रांट हो जाएगा उससे एक दिन पहले जो भी मेरे पास raw material, work in progress और फिनिश्ड गुड्स होंगे, उनका मैं क्रेडिट ले पाऊंगा again within 1 year from the date of issue of tax invoice. ठीक है, तो वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन के केस में क्या हो गया, जिस दिन रजिस्ट्रेशन मिला उससे एक दिन पहले, और लायबल टू गेट रजिस्ट्रेशन में क्या हो गया, जिस दिन लायबल हुए उससे एक दिन पहले। ठीक, आइए तीसरा, registered person who ceases to pay composition tax and switches to regular scheme. अब इस वाले केस में क्या है कि मैं रजिस्टर्ड था, मैं रजिस्टर्ड था लेकिन मैं कॉम्पोजिशन स्कीम में रजिस्टर्ड था। अब मेरी टर्नओवर जो है वो 1.5 करोड़ क्रॉस कर गई है। अब अगर मेरी टर्नओवर 1.5 करोड़ क्रॉस कर जाएगी तो am I liable for composition scheme? No, so I need to switch to regular scheme, right. तो कॉम्पोजिशन स्कीम में जब तक मैं था तब तक तो मैं आईटीसी वगैरह क्लेम नहीं कर सकता था, but now I am switching to what? I am switching to normal scheme. अब नॉर्मल स्कीम में अगर मैं शिफ्ट होऊंगा तो जिस दिन मैं नॉर्मल स्कीम के लिए लायबल होऊंगा उससे एक दिन पहले जितना भी मेरे पास raw material, work in progress, finished goods और साथ ही साथ कैपिटल गुड्स, ठीक है, पहले दो केसेस में कैपिटल गुड्स नहीं था, पहले दो केसेस में सिर्फ गुड्स में raw material, work in progress, finished goods. लेकिन अब जो तीसरा आया कॉम्पोजिशन से नॉर्मल, कॉम्पोजिशन से नॉर्मल में raw material, finished goods, work in progress का तो आप ले ही सकते हो, साथ ही साथ कैपिटल गुड्स का भी आपको क्रेडिट मिल जाएगा। किस दिन पर, किस दिन मिलेगा? जिस दिन आप नॉर्मल से जिस दिन आप कॉम्पोजिशन से नॉर्मल में आए उससे एक दिन पहले आपको इस, उससे एक दिन पहले जितने भी आपके पास raw material, work in progress, finished goods था और कैपिटल गुड्स था, उसका आपको क्रेडिट मिल जाएगा। अब सुनो, ITC on capital goods will be reduced by 5% per quarter of a year or part of the year from the date of invoice. ठीक है, तो कैपिटल गुड्स पर 5% पर क्वार्टर के रेट से काटा जाएगा। आईटीसी आपको कैपिटल गुड्स पर आपने जितना भी टैक्स पे किया है पूरे के पूरे टैक्स का आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा, उस पर 5% पर क्वार्टर रिड्यूस करेंगे। जिस भी दिन इनवॉइस इशू हुई थी उस इनवॉइस की डेट से हर क्वार्टर, इनवॉइस की डेट से हर क्वार्टर पे 5% हम कम करेंगे और फिर 5% कम करते करते अभी तक का 5% हम कम करते करते जितना भी आएगा उसका ही क्रेडिट आपको मिलेगा। क्वेश्चंस करेंगे तो आपको समझ में आएगा। Next, ITC claim shall be verified with the corresponding details furnished by the corresponding supplier, of course, and ITC to be availed within 1 year from the date of issue of tax invoice by the supplier. ठीक है, तो क्या हुआ यहाँ पर, the day immediately preceding the date from which he becomes liable to pay tax under regular scheme. तो बड़ा सिंपल है, अभी तक तीन चीजें हम लोगों ने की। पहली चीज, अगर मैं लायबल टू गेट रजिस्टर्ड हो जाता हूँ, 30 दिन के अंदर अंदर अगर मैंने रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर दिया और मुझे ग्रांट हो गया, तो लायबल टू रजिस्ट्रेशन जिस दिन होता हूं उसके ठीक एक दिन पहले जितने भी मेरे पास raw material, work in progress, finish goods होंगे उसका मेरे को आईटीसी मिल जाएगा। इनवॉइस की डेट से एक साल के अंदर अंदर मैं आईटीसी क्लेम कर सकता हूं। दूसरा, अगर मैं वॉलंटरीली अप्लाई कर देता हूं रजिस्ट्रेशन के लिए, तो जिस दिन मुझे रजिस्ट्रेशन मिला उससे एक दिन पहले जो भी मेरे पास raw material, work in progress, finish goods था उसका मुझे आईटीसी मिल जाएगा। तीसरा केस, अगर मैं अभी तक रजिस्टर्ड था पर कॉम्पोजिशन स्कीम में था, कॉम्पोजिशन से नॉर्मल में आया, जिस दिन कॉम्पोजिशन से नॉर्मल में आया, जिस दिन नॉर्मल में आया उससे एक दिन पहले जो भी raw material, work in progress, finish goods and capital goods है उसका क्रेडिट मेरे को मिल जाएगा। ठीक है, कैपिटल गुड्स के केस में जो आईटीसी है वो हर क्वार्टर के लिए 5% से रिड्यूस किया जाएगा, पर क्वार्टर और पार्ट देयर ऑफ। ठीक, and the fourth point is registered person whose exempt supplies become taxable supplies. तो मैं रजिस्टर्ड तो था लेकिन जो भी सप्लाईज मैं देता था वो कंप्लीटली एग्जेम्प्ट होती थी, लेकिन अब वो एग्जेम्प्ट से टैक्सेबल हो गई है। तो जिस दिन टैक्सेबल हुई उसके जस्ट एक दिन पहले जितने भी मेरे पास raw material, work in progress, finish goods और कैपिटल गुड्स, यहां पर भी कैपिटल गुड्स आएंगे, उनका मेरे को क्रेडिट मिल जाएगा। ठीक है, तो अगर मैं रजिस्टर्ड हूं, सुनो, रजिस्टर्ड पर्सन, अगर मैं पहले से रजिस्टर्ड हूं और मेरी एग्जेम्प्ट सप्लाईज टैक्सेबल सप्लाईज बन जा रही हैं, तो फिर मुझे raw material, work in progress, finish goods और कैपिटल गुड्स चारों का मेरे को क्रेडिट मिल जाएगा। किस दिन मिलेगा? जिस दिन मैं, जिस दिन मेरी एग्जेम्प्ट सप्लाईज टैक्सेबल हुई उससे जस्ट एक दिन पहले जितना भी मेरे पास था उससे मिल जाएगा। मैं पानी पी लेता हूं, आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। ठीक, एग्जेम्प्ट सप्लाई से टैक्सेबल वाले में जो कैपिटल गुड्स हैं they should be exclusively used for such exempt supply, तभी आपको उसका क्रेडिट मिलेगा। नॉर्मल किसी भी कैपिटल गुड्स का आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। ठीक है, उन्हीं कैपिटल गुड्स का मिलेगा जिन कैपिटल गुड्स को आपने एक्सक्लूसिवली इसी एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए यूज किया, जो कि अब टैक्सेबल हो गई है। ठीक है, आइए सर, In all the above cases, the registered person has to make an electronic declaration in the prescribed form GST ITC 01 on the common portal, clearly specifying the details relating to the inputs held in stock, inputs contained in semi-finished or finished goods held in stock and capital goods, uh, on the days mentioned in column 4 above. इन सब की details देनी होगी। The declaration is to be filed within 30 days, extendable by Commissioner, uh, या Commissioner of State GST, Commissioner of UT GST from the date when the registered person becomes eligible to avail ITC. 30 दिन के अंदर अंदर आपको ये सारी details GST ITC 01 ये वाले फॉर्म में आपको इनपुट्स की सारी डिटेल्स देनी होंगी। If the claim of ITC pertaining to CGST, SGST, UTGST, IGST put together exceeds 2 lakh rupees, declaration needs to be certified by a practicing chartered accountant या cost accountant. अगर पूरा का पूरा आईटीसी 2 लाख को क्रॉस करता है तो उसके लिए ca का सर्टिफिकेट भी चाहिए होगा। आइए सर शुरू किया जाए सवालों का सिलसिला। देखो, PQR Private Limited is engaged in supplying taxable goods to its customers within the state and it is not liable to registration under section 22 of the CGST Act 2017. From 15th February 2013 onwards, it started interstate supply of taxable goods. Hence, it applied for registration on 25th February 2023 and the same has been granted to him. बहुत बढ़िया। इंटरस्टेट सप्लाई अगर आप कर रहे हो तो आपको रजिस्ट्रेशन लेना कंपलसरी होगा। ये वाली चीज हम लोग रजिस्ट्रेशन वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। इंटरस्टेट सप्लाई अगर आपको करनी है गुड्स की तो उसके लिए रजिस्ट्रेशन लेना कंपलसरी होता है। आई एम श्योर पहले कभी ना कभी मैंने आपको ये बताया भी होगा। तो now he becomes liable to get registration, uh, registered twenty fifth from fifteenth February, 15 फरवरी से ही becomes liable to get registered. तो 14 फरवरी को जितने भी इसके पास raw materials, finished goods, work in progress थे, उसका आईटीसी इसको मिल जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसने 30 दिन के अंदर अंदर रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर दिया and the same has been granted to him. Its CGST, SGST, IGST liability for the month of February 23 is 19,500, 19,500, 4,500 respectively, and PQR Private Limited has to make e-payment of tax on the due date, that is on 20th March 2023. PQR Private Limited has provided the following details of stock of input held on 14th February 23 and tax paid thereon. ठीक है, तो अब कौन-कौन से इनपुट का मिलेगा? देखो आउटपुट टैक्स लायबिलिटी तो यहां पर समझ में आ गई, ठीक है। आउटपुट टैक्स लायबिलिटी तो यहां पर हमें समझ में आ गई ना, 19,500, 19,500 और 40,500, ये आउटपुट टैक्स लायबिलिटी है। अब आईटीसी किस किस का है, क्या क्या है? Inputs received on 10th January 2023, invoice dated 11th January 2023, lying in stock 3600, 3600। क्या इसका क्रेडिट मिल जाएगा? हाँ, इसका क्रेडिट मिल जाएगा, ठीक है। इनवॉइस की डेट से एक साल तक ही आपको क्रेडिट मिल सकता है। तो अब फरवरी 23 की बात करें, जनवरी 23 की इनवॉइस है, आराम से क्रेडिट मिल जाएगा। इनपुट्स रिसीव्ड ऑन 25 अक्टूबर 2022, इनवॉइस डेटेड 26 अक्टूबर 2022। तो 26 अक्टूबर 2022, हम फरवरी 2023 की बात कर रहे हैं, इनपुट मिल जाएगा। Lying in semi finished stock, तो 7,500, 7,500 का भी आपको क्रेडिट मिल जाएगा।
Inputs received on 15th January 23, invoice dated 15th January 23 contained in finished goods, ये 9600, 9600 का भी क्रेडिट आपको मिल जाएगा। Briefly explain the tax payable by PQR Private Limited in cash if any. Note PQR Private Limited has not opted for composition scheme. ठीक, तो सबसे पहले एक काम करते हैं, इनपुट कितना अवेलेबल है उसको हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं, उसके बाद आउटपुट में से माइनस कर लेंगे। तो इनपुट में हमारे पास सभी कुछ है, यहाँ पर 3600, 3600, ठीक है, 7500, 7500 सभी एलिजिबल है, 9600, 9600, ठीक, ओके। देखिए 3600 प्लस 7500 प्लस 9600 क्या हो गया, 20700, ठीक है, ये हो गया 20700। अब देखो आउटपुट लायबिलिटी कितनी है, आउटपुट लायबिलिटी है 19500, 19500, 4500, ठीक है। हमारे पास सीजीएसटी और एसजीएसटी का ही क्रेडिट है, ठीक है, आईजीएसटी का क्रेडिट नहीं है, तो कोई बात नहीं, सीजीएसटी, आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी के क्रेडिट्स को यूटिलाइज कर लेते हैं, बात खत्म, सिंपल। तो सीजीएसटी का 19,500 यूटिलाइज कर लेते हैं, एसजीएसटी का 19,500 यूटिलाइज कर लेते हैं, 0 0 40,500, ये हमारी आउटपुट टैक्स लायबिलिटी निकल कर आ गई है। अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, क्या कर रहा हूं मैं अभी, सीजीएसटी का 19,500 मैंने यहां यूटिलाइज किया और सीजीएसटी है मेरे पास कितना, 20,700, तो 20,700 में से 19,500 तो अगेंस्ट, अ, सीजीएसटी यूटिलाइज हो गया और 1,200 जो बचा वो मैं आईजीएसटी के अगेंस्ट यूटिलाइज कर सकता हूं, ठीक है। सिमिलरली एसजीएसटी का 19,500 मैंने यहां पर यूटिलाइज कर लिया और 1,200 में इसके अगेंस्ट यूटिलाइज कर सकता हूं। एसजीएसटी भी 20,700 था, ठीक है। तो अब आपकी सीजीएसटी की लायबिलिटी नील आई, एसजीएसटी की लायबिलिटी नील आई और आईजीएसटी की लायबिलिटी 40,500 माइनस 1,200 माइनस 1,200 यही 38,100, ठीक है, ये आ गई 38,100, ठीक है। I hope यहां तक की बात आप सबको समझ में आ गई है। आओ सर अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 40। B limited is not required to register under CGST Act 2017, but it wishes to obtain voluntary registration. So it applied for voluntary registration on 18th September 22 and registration certificate has been granted to it on 25th September 22. अब यहां पर वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन जिस दिन ग्रांट होता है उसके एक दिन पहले के raw material work in progress finish goods का आप क्रेडिट ले सकते हो। तो 24 सितंबर को जो भी पड़ा होगा उसका क्रेडिट आपको मिल जाएगा।
The GST and SGST liability, the CGST and SGST liability for the month of September 22 is 21,000 rupees each. B Limited provides the following information of inputs held in stock on 24th September 22. It is not engaged in making interstate outward taxable supplies. Inputs procured on 2nd September 22 lying in stock. तो CGST 6%, SGST 6%, इसका क्या क्रेडिट मिल जाएगा? बहुत आराम से मिल जाएगा क्योंकि साल भर के अंदर अंदर है। 25 सितंबर 2022 की बात है और ये 2 सितंबर 2022 की इनवॉइस है। Input received on 21st February 2022 contained in semi finished goods held in stock, तो इसका भी आपको क्रेडिट बहुत आराम से मिल जाएगा, साल भर अभी भी एक्सपायर नहीं हुआ है, ठीक। Value of inputs contained in finished goods held in stock 2 lakh rupees were procured on 19 September 2021. अब 19 सितंबर 2021 को जो प्रोक्योर किया था, क्या एक साल एक्सपायर हो चुका है? हाँ, 24 सितंबर से पहले पहले ही 19 सितंबर 2022 आ गई, तो यहां पर जो आपने आईजीएसटी पे किया था 36,000 का, उसका क्रेडिट आपको नहीं मिल पाएगा, ठीक है। 25 सितंबर से एक दिन पहले चौबीस, 24 सितंबर को आपके पास भले ही ये इनपुट रहा हो, भले ही आपके पास ये फिनिश गुड्स वाला रहा हो, ठीक है, लेकिन इस पर जीएसटी पे किए हुए आपको एक साल से ऊपर हो गया, तो इसका क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा। Inputs valued 50,000 procured on 13 September 2022, IGST 18%, बहुत आराम से इसका भी क्रेडिट आपको मिल जाएगा। Capital goods procured on 12th September 2022, तो कैपिटल गुड्स का आपको, अ, मिलेगा क्या? यहां पर आप वॉलेंटरी रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, वॉलेंटरी रजिस्ट्रेशन में कैपिटल गुड्स का आपको Input Tax Credit नहीं मिलता है, ठीक है। तो आओ सबसे पहले Input Tax Credit हमारे पास कितना कितना अवेलेबल है उसको कैलकुलेट कर लेते हैं, उसके बाद हम यूटिलाइज करके फाइनल टैक्स लायबिलिटी भी निकाल लेंगे, ठीक। तो देखो सबसे पहले ये वाला सीजीएसटी साढ़े चार हजार, एसजीएसटी साढ़े चार हजार, सीजीएसटी साढ़े चार हजार, एसजीएसटी साढ़े चार हजार, ठीक। उसके बाद इनपुट्स ये सेमी फिनिश साढ़े सात हजार, साढ़े सात हजार, ये भी मिल जाएगा, साढ़े सात हजार, साढ़े सात हजार। फिर आगे देखो value of inputs contain in finish, ये वाला नहीं मिलेगा आपको 36,000, ये आपको नहीं मिलेगा, ठीक। इनपुट्स वैल्यूड 50,000 प्रोक्योर्ड ऑन 13 सितंबर, ये 9,000 रुपए का क्रेडिट आपको मिल जाएगा, आईजीएसटी है ये, तो 9,000 का ये क्रेडिट आपको मिला, ठीक है, लिखा हुआ है आईजीएसटी 9,000। फिर कैपिटल गुड्स, कैपिटल गुड्स का भी आपको कोई क्रेडिट नहीं मिलेगा, ठीक। टोटल कितना हुआ, 4,500 प्लस 7,500, 12,000।
ठीक है, बारह हजार, बारह हजार, नौ हजार। ठीक, आपकी लायबिलिटी कितनी आई? सीजीएसटी और एसजीएसटी लायबिलिटी आपकी इक्कीस इक्कीस हजार रुपए की आई है। ठीक है, ठीक, हमें सबसे पहले आईजीएसटी के क्रेडिट को यूटिलाइज करना पड़ता है, चाहे कुछ हो जाए आईजीएसटी का क्रेडिट यूटिलाइज करना पड़ेगा। आईजीएसटी का क्रेडिट नौ हजार का है, आईजीएसटी का क्रेडिट नौ हजार का है। अब आप इसको किसी के भी अगेंस्ट यूटिलाइज कर सकते हो। ठीक है, सीजीएसटी और एसजीएसटी दोनों की लाइबिलिटीज भी बराबर है और दोनों के क्रेडिट्स भी बराबर हैं, तो अब आप, आपकी मर्जी है, आप नौ हजार को कहीं पर भी यूटिलाइज कर सकते हो। ठीक है, तो मैं सीजीएसटी के अगेंस्ट यूटिलाइज कर देता हूँ, आईजीएसटी के क्रेडिट को सीजीएसटी के अगेंस्ट यूटिलाइज कर देते हैं, तो बचेगा क्या, ये, ये कितना बचेगा, ट्वेल्व थाउजेंड बचेगा और इसका बारह हजार का ही क्रेडिट है। सीजीएसटी का बारह हजार का क्रेडिट यूटिलाइज हो गया, एसजीएसटी का बारह हजार का क्रेडिट यूटिलाइज हो जाएगा। ठीक है, तो सीजीएसटी की लाइबिलिटी तो नील आ जाएगी और इसकी कितनी आएगी, इसकी नौ हजार आ जाएगी। ठीक है ना, twenty one thousand minus twelve thousand कितना आया, नाइन थाउजेंड। नाइन थाउजेंड ये आपका आंसर हो गया है। ठीक है सर, राइट। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number forty one. Let's look at question number forty one. क्या कह रहा है ये? ABC traders, ABC traders paying tax under composition scheme crosses a threshold and becomes liable to pay tax under regular scheme on first April twenty-two. अभी ये कॉम्पोजिशन से रेगुलर में आ रहे हैं, तो कॉम्पोजिशन से रेगुलर में अगर आएंगे तो जिस दिन रेगुलर के लिए लायबल हुए उससे एक दिन पहले जो कुछ भी पड़ा हुआ था वो सबका क्रेडिट मिल जाएगा। ठीक है, raw material, finished goods, work in progress as well as capital goods. Can it avail input tax credit and if so calculate the amount of ITC available? Of course. Breakup of credit available with ABC traders as on thirty-first March two thousand twenty-two. Inputs lying in stock, invoice dated बारह मार्च दो हज़ार बाईस, बहुत आराम से क्रेडिट मिल जाएगा। Capital goods procured on पच्चीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस, invoice dated पच्चीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस। पच्चीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस तो पच-, चौबीस सितंबर दो हज़ार बाईस को एक साल कंप्लीट होगा, तो अभी तो हम अप्रैल दो हज़ार बाईस के बारे में बात कर रहे हैं, तो इसका भी क्रेडिट मिल जाएगा। Inputs lying in semi finished goods in stock, invoice dated बारह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, तो इसका भी आपको बहुत आराम से, अ, अ, क्रेडिट मिल जाएगा। ठीक है, तो बस बहुत, तो, तो इसमें कुछ है ही नहीं, इसमें तो कुछ भी नहीं है। ठीक है, लेकिन अब यहां पर यह बात आ जाएगी कि जो कैपिटल गुड्स है ना, ये जो कैपिटल गुड्स है, कैपिटल गुड्स में आपको फाइव परसेंट पर क्वार्टर कम करना होगा, हर क्वार्टर के लिए आपको फाइव परसेंट कम करना होगा। तो कैसे होगा ये, आओ देखते हैं इसमें। ठीक है, पहले हम स्टॉक और सेमी फिनिश्ड गुड्स का देख लेते हैं। इनपुट्स लाइंग इन स्टॉक और inputs lying in semi finished goods का देख लेते हैं। इनपुट्स लाइंग इन स्टॉक कितना हो जाएगा आपका, ये 3000, 3000 और ये 2400, 2400। देखो इनपुट्स लाइंग इन स्टॉक कितना है, इनपुट्स लाइंग इन स्टॉक है आपका पूरा 3600 प्लस 3600 यानी 7200 रुपीज, और ये पूरा का पूरा एलिजिबल है, ये पूरा का पूरा एलिजिबल है, ठीक है। अब ये कितना है, ये है आपका, अ, inputs lying in semi finished goods वाला, ये है 2400 प्लस 2400 यानी 4800, ये 4800 और ये पूरा का पूरा एलिजिबल है, ठीक है। तो ये कितना कितना हो जाता है, 8 9 10 7 8 9 10 11 12, बारह हजार, बारह हजार और 12000 का ये आपका एलिजिबल हो जाता है। Now let's talk about the capital goods, ठीक है। कैपिटल गुड्स वाला देखो, कैपिटल गुड्स जितने सा-, जितने टाइम के लिए यूज हुए हर क्वार्टर के लिए हम 5% माइनस करेंगे, ठीक। 7200 प्लस 7200, ठीक है, 7200 प्लस 7200 कितना हो गया, 14400 हो गया। अब इनवॉइस डेटेड है 25 सितंबर 2021, ठीक है। तो अब यहां पर जो क्वार्टर्स लेंगे ना वो कैलेंडर ईयर वाले क्वार्टर्स लेंगे, मतलब एक क्वार्टर आपका क्या हो जाएगा, जुलाई अगस्त सितंबर वाला, ठीक है। एक क्वार्टर आपका, तो क्वार्टर्स आपके कौन कौन से, अप्रैल मई जून, जुलाई अगस्त सितंबर, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, जनवरी फरवरी मार्च, ठीक है। तो अभी यहां पर एक क्वार्टर हुआ जुलाई अगस्त सितंबर का, क्योंकि सितंबर में मशीन खरीद ली गई थी, तो वन क्वार्टर इज जुलाई अगस्त सितंबर। लेकिन सर सितंबर, लेकिन सर इस वाले क्वार्टर में तो बहुत ही कुछ ही दिन के लिए यूज किया, मुश्किल से 9 दिन के लिए, फिर भी 5% पर क्वार्टर और पार्ट देयर ऑफ, ठीक है। तो जुलाई अगस्त सितंबर वाला एक क्वार्टर हो गया, फिर अक्टूबर नवंबर दिसंबर वाला दूसरा क्वार्टर हो गया, फिर जनवरी फरवरी मार्च वाला तीसरा क्वार्टर हो गया, ठीक है। जनवरी फरवरी मार्च वाला तीसरा क्वार्टर हो गया। 31 मार्च तक का ही हम लोगों को काउंट करना है। अगर मान लो 1 अप्रैल को, अगर मान लो ये होता कि 2 अप्रैल को ये कॉम्पोजिशन से रेगुलर में आया, तो 1 अप्रैल वाला एक और क्वार्टर काउंट हो जाता, ठीक है। 1 अप्रैल तक का हम लोग काउंट करते हैं और फिर अप्रैल में जून एक और क्वार्टर काउंट हो जाता। आई होप आपको बात समझ में आ रही है। यहां पर सितंबर में लिया गया, ठीक है, 25 सितंबर 2021, तो जुलाई अगस्त सितंबर 2021 वाला एक क्वार्टर आएगा, ठीक है, फिर अक्टूबर से दिसंबर वाला एक क्वार्टर आएगा और फिर जनवरी 2022 से मार्च 2022 वाला भी एक क्वार्टर आएगा, ठीक है। क्वार्टर हम कब तक काउंट करेंगे, 31 मार्च तक काउंट करेंगे। क्यों 31 मार्च तक हम लोग काउंट कर रहे हैं? क्योंकि 1 अप्रैल से ही becomes liable to get registered. 1 April से ये जो कॉम्पोजिशन है ये नॉर्मल में आ गया। अब 1 अप्रैल से अगर ये नॉर्मल में आया तो उसके एक दिन पहले, उसके एक दिन पहले 31 मार्च, ठीक है, 31 मार्च तक का हम लोग क्वार्टर काउंट करेंगे। आई एम सेइंग कि अगर मान लो ये 2 अप्रैल को होता तो उसके एक दिन पहले वुड हैव बीन 1 अप्रैल, तो फिर अप्रैल में जून वाला क्वार्टर भी आ जाता, तो 4 क्वार्टर्स का हम लोग लेस करते। एनीवे, तीन क्वार्टर्स, ठीक है, तो 14,400 में से आप 5% लोगे और तीन क्वार्टर्स का माइनस करोगे, ठीक है, तीन क्वार्टर्स का, तो 14,400, 14,400 इंटू 0.05 इंटू 3 कितना आता है, 2160। तो आप 14,400 में से 2160 माइनस करोगे और 12,240 का ही आपको क्रेडिट मिल पाएगा, ठीक है, आपको 12,240 का क्रेडिट मिल पाएगा। तो लेट्स सी इसको सॉल्व करते हैं। 25 सितंबर 2021, डेट ऑफ इनवॉइस क्या है, 25 सितंबर 2021, ठीक है। Date from which ABC is liable first April, first April 2022, तो उससे एक दिन पहले यानी 31 मार्च तक तीन क्वार्टर्स होंगे। Number of quarters from the date of invoice 3 quarters हुए, और सीजीएसटी एसजीएसटी कितना दिया, 14,400 दिया, और रिड्यूस कितना होगा, 14,400 इंटू 5% फॉर 3 क्वार्टर्स, तो कितना आया था ये 2160 आया था शायद, यस 2160 रिड्यूस हो जाएगा और 12,240 का क्रेडिट मिल जाएगा, ठीक है, 12,240 का क्रेडिट आपको मिल जाएगा, ठीक है। Let's look at question number 42 now. Next question क्या कह रहा है, next question let's see. Messrs XYZ, a registered dealer engaged in supplying exempted goods to its customers. तो अब ये exempted goods provide कर रहे हैं और ये registered है, ये बंदा registered है। On 17th June 2022, exemption notification was rescinded and goods were liable for tax. Rescinded मतलब वापस ले लिया और जो भी goods ये supply कर रहा था वो taxable हो जाएंगे। Messrs XYZ Limited has to make e-payment of tax on the date due date 20 July 2022. Determine the eligible credit for the month of June 2022 if the following information is provided. अच्छा, तो कब तक का क्रेडिट लिया जा सकता है? 17 जून 2022 से टैक्सेबिलिटी आ गई, तो मतलब 16 जून 2022 को जो भी इनपुट्स पड़े हुए थे, raw material, work in progress, finished goods, capital goods used exclusively for providing this exempt supply, तो उसका डिडक्शन आपको मिल जाएगा, उसका आईटीसी आपको मिल जाएगा बेसिकली, ठीक। देखो, value of inputs lying in stock as on 16th June 2022, all inputs were procured after 1st March 2022. तो ये कितने 12,000 रुपए का क्रेडिट ये हो जाएगा आपको, 12,000 रुपए का आईजीएसटी का क्रेडिट ये मिल जाएगा। Value of inputs contained in semi-finished goods lying in stock as on 16 June 22, but only inputs worth 85,000 in semi-finished goods were procured after 16th June 2021. ठीक है, तो सिर्फ 85,000 रुपीस का ही आपको क्रेडिट मिलेगा, आपको सिर्फ 85,000 रुपीस का ही क्रेडिट मिलेगा। एक्चुअली 85,000 का क्रेडिट नहीं मिलेगा। टोटल वैल्यू कितनी है, 1,35,000 की है, वैल्यू 1,35,000 की है। इसमें से आपको 85,000 की वैल्यू पर जो आपने जीएसटी पे किया है उसी का आपको इनपुट मिलेगा। तो 85,000 पर सिक्स परसेंट कितना आता है? फाइव थाउजेंड वन हंड्रेड तो 5100 CGST, 5100 SGST का आपको क्रेडिट मिल जाएगा। ठीक है, जाहिर सी बात है ना, ये 135 पर अगर CGST SGST लगा हुआ है, सिक्स सिक्स परसेंट से लगा हुआ है, तो फिर 85,000 पर भी CGST SGST, अ, ही लगेगा, सिक्स सिक्स परसेंट से लगेगा, कॉमन सेंस है ये तो। ठीक है, तो यहाँ पर यह है कि क्योंकि 85,000 के ही गुड्स 16 जून 2021 के बाद परचेज किए गए थे, इसका मतलब यही गुड्स ऐसे हैं जिनकी इनवॉइस को अभी एक साल नहीं हुआ है, तो इन्हीं पर जो भी टैक्स पे किया है उसी का आपको क्रेडिट मिलेगा। Inputs received on 31st January 22, lying in finished goods on stock on 16 June 22, तो ये 9,300, 9,300 का क्रेडिट आपको मिल जाएगा। Capital goods procured on tenth June, uh, 10th December 21, एक साल तो अभी नहीं हुआ है, which is exclusively used for supplying exempt goods, 8 lakh रुपए, तो 96,000 है, बट 96,000 का हम लोग डिडक्शन करेंगे। कैसे रिड्यूस करेंगे? 5% पर quarter for all the quarters. देखें कितने क्वार्टर्स हुए। टेंथ दिसंबर को प्रोक्योर किया था, तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर एक क्वार्टर ये हो गया, फिर जनवरी फरवरी मार्च दूसरा क्वार्टर ये हो गया, अप्रैल मई जून तीसरा क्वार्टर ये वाला हो गया। ठीक है, तो तीन क्वार्टर फाइव परसेंट पर, अ, फाइव परसेंट पर क्वार्टर आपका रिड्यूस होता जाएगा। बस खत्म। हमें यही तो फाइंड आउट करना है कि कितना आईटीसी अवेलेबल है, है ना। तो देखो ITC on the value of inputs lying in stock, inputs पर तो पूरा का पूरा मिल जाएगा, ये बारह हजार रुपए का, अ, आईजीएसटी पूरा मिल जाएगा। ठीक, उसके बाद ये वाला जो है इसमें से 85,000 का ही मिलेगा, और 85,000 में से 5,100, 5,100 हम लोगों ने कैलकुलेट किया था। तो ITC on value of inputs contained in semi finished 5,100 CGST, 5,100 IGST, तो 10,200, 10,200 ये हो गया। ठीक, next inputs received lying in finished goods, तो फिनिश्ड गुड्स 9,300, 9,300 इसका भी आपको क्रेडिट मिल जाएगा, 9,300, 9,300 इसका भी मिल जाएगा, कितना आएगा 18,600, 18,600 का आपको क्रेडिट मिल जाएगा। और जो कैपिटल गुड्स वाला है उसको आप एक बार सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो tenth December 2021, tenth December 2021 is the date of invoice, tenth December 2021। Date from which exempt goods become taxable, तो एग्जेम्प्ट गुड्स कब से बने? सोलह, सत्रह जून से बने, 17 जून से बने, तो नंबर ऑफ क्वार्टर्स कितने हो गए? 3 हो गए। Percentage points to be reduced पर, तो फाइव, अ, फाइव परसेंट पर क्वार्टर करना है, तो 15% आपको टोटल रिड्यूस करना है। आप चाहो तो वैसे भी कर सकते थे, जैसे पिछले क्वेश्चन में क्या था कि five percent of, five percent of ninety six thousand into three, बात वही आएगी। आप फाइव परसेंट इंटू थ्री पहले कर दिया कि 15%, तो आप डायरेक्टली 15% इससे रिड्यूस कर दिया 96,000 से। ठीक है, तो डायरेक्टली 15% रिड्यूस कर दिया 96,000 से।
14,400। कितना हमने पे किया था? 96,000 पे किया था ना। 14,400 रिड्यूस कर दिया गया है, तो अभी कितना बचा? 96,000 माइनस 14,400, 81,600। 81,600 का Input Tax Credit यूज किया जा सकता है आईजीएसटी, 81,600। ठीक है सर, 81,600 का आईजीएसटी यूज किया जा सकता है। तो टोटल कितना हो जाएगा ये? 5,100 प्लस 9,300, 14,400, ये भी 14,400, ये 12,000 प्लस 81,600, this is 93,600, this is 12,000 plus 10,200 plus 18,600 plus 81,600, 122,400, 122,400। ठीक है सर, 1,22,400 रुपीज ये आपका हो जाता है, राइट। चलिए सर आगे चलते हैं हम लोग अपने अगले कॉन्सेप्ट की तरफ। तो हम लोगों ने चार चीजें पढ़ी और चारों चीजों से रिलेटेड हम लोगों ने क्वेश्चन कर लिए। अगला कॉन्सेप्ट हमारे पास आता है section 18 subsection 4 read with rule 44, switching from normal scheme to composition scheme और एग्जिटिंग फ्रॉम gst. ठीक है, तो अगर आप नॉर्मल स्कीम से कॉम्पोजिशन स्कीम में जाते हो और नॉर्मल स्कीम में आप क्रेडिट ले चुके हो तो वो आपको रिवर्स करना पड़ेगा। या अगर आप gst से एग्जिट करते हो तो gst में जब तक आप थे तब तक आपने जो भी आईटीसी लिया था वो आपको रिवर्स करना पड़ेगा, अगर आपने अवेल कर लिया, यूटिलाइज कर लिया, लेकिन वो अभी भी आपके पास पड़ा हुआ है। तो section 18(4 requires reversal of ITC when a registered person who has availed ITC switches to composition levy और when his supplies get wholly exempt from tax. ठीक है, तो अगर आपने होली, अगर आपकी जो सप्लाईज है वो होली एग्जेम्प्ट हो जाती हैं तो भी आपके पास आपने अननेसेसरीली क्रेडिट लिया हुआ है, उसका रिवर्सल करो। ITC on inputs should be reversed proportionately on the basis of corresponding invoices on which credit has been availed on such inputs. तो जिन पर क्रेडिट आप अवेल कर चुके हो लेकिन अभी तक आपने उन गुड्स को सप्लाई नहीं किया है, उसी पर आपको रिवर्स करना होगा। If invoices are not available, ITC can be reversed on the basis of the prevailing market price of such goods on the date of switchover या exemption. लेकिन अगर मान लो इनवॉइसेस नहीं है, मेरे पास सामान पड़ा हुआ है, अभी बिका नहीं है, पर इस सामान की इनवॉइस नहीं है, तो फिर अभी फेयर मार्केट वैल्यू क्या चल रही है उसके बेसिस पर आईटीसी को रिवर्स कर दिया जाएगा। Details furnished on the basis of prevailing market value need to be duly certified by a practicing chartered accountant या कॉस्ट अकाउंटेंट। तो अगर आपने ऐसे किया तो आपको प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट या कॉस्ट अकाउंटेंट का करना पड़ेगा।
अब देखो, ITC involved in remaining useful life in months, uh, in months of the capital goods should be reversed on pro rata basis, taking the useful life as 5 years. इसका मतलब क्या हुआ, कोई भी कैपिटल गुड्स अगर आपके पास है तो कैपिटल गुड्स की लाइफ को आपको 5 साल मानना पड़ेगा, ठीक है। अब कैपिटल गुड्स की अगर आप लाइफ 5 साल मानोगे तो आपको कितना रिवर्स करना है, आपको कितना रिवर्स करना है वो डिपेंड करेगा कि उसकी लाइफ 5 साल में से कितने महीने की बाकी है, ठीक है। और पार्ट ऑफ द मंथ को आप इग्नोर करोगे। Example, capital goods have been used for 4 years 6 months 15 days. अगर 4 साल 6 महीने 15 दिन के लिए यूज किए जा चुके हैं और 5 साल की लाइफ हम मानते हैं, हम हमेशा 5 साल ही मानेंगे, लॉ में लिखा हुआ है हम किसी भी कैपिटल गुड की लाइफ को 5 साल ही मानेंगे, चाहे 5 साल से ज्यादा हो चाहे 5 साल से कम हो, ठीक है। तो 5 साल अगर लिखा हुआ है, 4 साल 6 महीने 15 दिन हम यूज कर चुके हैं, तो अब उसकी लाइफ कितनी बची है, अब उसकी लाइफ कितनी बची है, अब उसकी लाइफ बची है 5 महीने 15 दिन। अब उसकी लाइफ कितनी बची है, 5 महीने 15 दिन बची हुई है, ठीक है। हम 15 दिन पार्ट ऑफ द मंथ को इग्नोर कर देंगे, पूरा का पूरा इग्नोर कर देंगे और सिर्फ 5 महीने उसकी लाइफ बची हुई है। तो जो भी इनपुट होगा उसको डिवाइडेड बाई 60 इंटू 5 उतना रिवर्स कर देंगे, ठीक है। डिवाइडेड बाई 60 क्यों किया, डिवाइडेड बाई 60 इसलिए किया क्योंकि 5 साल में 60 मंथ्स होते हैं, ठीक है। तो जितना भी कैपिटल गुड्स पर आईटीसी लिया था उसको डिवाइडेड बाई 60 किया into the remaining useful life, 5 महीने की लाइफ बची हुई है उसको मल्टीप्लाई कर दो तो आपके पास आ जाएगा अनयूटिलाइज्ड वाला, उसको रिवर्स कर दो। The registered person has to debit the electronic credit or cash ledger by the reversal amount in respect of inputs held in stock and inputs contained in semi-finished or finished goods held in stock and capital goods on the day immediately preceding the day of switchover या date of exemption. ठीक है, तो आपको अपने, अ, जो भी आपका इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर होता है उसमें आपको डेबिट करना पड़ेगा। अभी ये वाला पॉइंट आपको शायद तुरंत समझ में ना आए, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर वाला नहीं बताया तो था, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर वाला बताया तो था इसी चैप्टर के स्टार्टिंग में मैंने बताया था ना कि 3, अ, लेजर्स होते हैं, एक होता है इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर, एक होता है इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर और एक होता है इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर। इसी चैप्टर के स्टार्टिंग में बताया था, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में क्या होता है, जो भी हमारे पास GSTR 2B में दिख रहा होता है कि इस इसका क्रेडिट हम लोग ले सकते हैं, वो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में आ जाता है। अब जब वो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में रिफ्लेक्ट होता है ना, तो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर क्रेडिट होता है। क्या होता है? क्रेडिट होता है। और जब हम उसको यूटिलाइज करते हैं तो ये इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर डेबिट होता है, ठीक है। क्रेडिट क्यों होता है? क्रेडिट इसलिए होता है क्योंकि यहां पर जो भी डेबिट और क्रेडिट है ना वो सरकार के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो भी यहां पर डेबिट और क्रेडिट है वो सरकार के पॉइंट ऑफ व्यू से। हमारे लिए जो आईटीसी है वो तो एसेट है, हमारे लिए जो आईटीसी है वो तो एसेट है, पर सरकार के लिए वो लायबिलिटी है, क्योंकि सरकार को हमें यूटिलाइज करवाने देना होगा। तो लायबिलिटी अगर बढ़ती है तो सरकार क्या करेगी, क्रेडिट करेगी। It's the same way as अगर आप बैंक अकाउंट में पैसा डिपॉजिट करते हो तो आप अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में तो डेबिट करते हो क्योंकि आपके लिए एसेट है, आप बैंक अकाउंट डेबिट करोगे, ठीक है। लेकिन बैंक वाला आपके अकाउंट को क्रेडिट करेगा क्योंकि बैंक के लिए वो लायबिलिटी है। आपने नोटिस किया होगा जब भी आप पैसा बैंक में जमा करते हो तो आपके मोबाइल फोन पर एसएमएस जो आता है वो क्या आता है, this much money has been credited to your bank account, ठीक है। तो हम तो डेबिट कर दें, बैंक अकाउंट हम तो डेबिट कर रहे हैं, वो लोग क्रेडिट कर रहे हैं। वो क्रेडिट क्यों करें? क्योंकि उनके लिए हम लायबिलिटी है। लायबिलिटी जब भी बढ़ती है तो क्रेडिट होता है, ठीक। उसी तरह से जो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में जितना भी मेरा क्रेडिट बैलेंस दिख रहा होता है, आईटीसी का बैलेंस दिख रहा होता है, सरकार के लिए वो लायबिलिटी है। सरकार के लिए वो लायबिलिटी इसलिए क्योंकि सरकार को मुझे वो यूटिलाइज करने के लिए देना पड़ेगा, ठीक है। I will be able to utilise it ना, तो मेरे लिए एसेट है, सरकार के लिए लायबिलिटी होगी, ठीक है, सरकार के लिए लायबिलिटी होगी। तो जैसे ही आईटीसी क्रेडिट होगा इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में, तो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में क्रेडिट होगा, ठीक है। और जब मैं उस आईटीसी को यूटिलाइज करूँगा तो electronic credit ledger will be debited by that amount, ठीक है। तो यहाँ पर यही बोल रहे हैं, यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि जब आईटीसी को रिवर्स करना होगा तो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर डेबिट होगा या इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर डेबिट होगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर भी क्या, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर उनके पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, मैंने इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में पैसा जमा किया, मेरे लिए तो एसेट है लेकिन उनके लिए लायबिलिटी है। तो जो भी पैसा मैं इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में जमा करता हूँ वो उन लोगों के लिए क्रेडिट होता है। तो यहाँ पर बोला जाता है कि that amount has been credited to your electronic cash ledger. फिर कैश लेजर से जैसे जैसे बैलेंस यूटिलाइज होता रहता है तो वो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर डेबिट होता रहता है। तो ये लिखा हुआ है, registered person has to debit the electronic credit or cash ledger by reversal amount in respect of inputs held in stock and inputs contained in semi-finished or finished goods held in stock and capital goods on the day immediately preceding the day of switchover या date of exemption. Balance of ITC if any lying in the electronic credit ledger lapses. Cancellation of registration also requires reversal of ITC on inputs held in stock या contained in semi-finished goods or finished goods held in stock, capital goods or plant and machinery on the day immediately preceding the cancellation date. तो ये भी है। Amount to be received on in, uh, reversed on inputs and capital goods is computed in the manner as discussed above. वो हमने देख ही लिया। Such amount is then compared with the output tax payable on such goods and the higher of the two amounts is finally paid by the registered person. Obvious सी बात है, अगर input tax credit को मैं रिवर्स कर रहा हूँ तो रिवर्स करने का मतलब क्या हुआ, मेरे को पे करना पड़ेगा, ठीक है। और फिर मैं आउटपुट टैक्स लायबिलिटी देख लेता हूँ, इन दोनों में से जो भी ज्यादा होगा वही पे करना होगा, ठीक। ITC to be reversed on inputs and capital goods is calculated separately for ITC of CGST, SGST, UTGST, IGST. Reversal amount is added to the output tax liability of the registered person. ठीक है, मैं पानी पी लेता हूं, आप लोग वीडियो को लाइक करिए, उसके बाद फिर हम लोग ये वाला सवाल करते हैं। डन, लेट्स सी।
The goods manufactured by Royal Limited have been exempted from GST with effect from 1st May 2022. Earlier, these goods were liable to CGST and SGST at 6% respectively. Inputs used in manufacturing were also liable to CGST and SGST at 6% respectively. Following information is provided on 30th April 2022. The inputs costing 1,12,000 rupees inclusive of CGST and SGST are lying in stock. ठीक, तो कितना इनपुट है इस पर? आईटीसी कितना होगा? इंक्लूसिव ऑफ सीजीएसटी एसजीएसटी है, ठीक है, और 6% का है, तो मतलब 12,000 रुपए का जीएसटी होगा, ठीक है। एक लाख बारह हजार, एक लाख बारह हजार डिवाइडेड बाय एक सौ बारह इंटू सौ, अरे ये तो एक लाख आई वैल्यू, ठीक है, ये वैल्यू एक लाख आई, मतलब इसको ऐसे आएगा ना, टोटल 12% का जीएसटी है ना, तो x plus point one two x is equal to this एक लाख बारह हजार, तो one point one two x is equal to एक लाख बारह हजार, तो x की वैल्यू आई एक लाख बारह हजार डिवाइडेड बाई 1.12, तो ये आया एक लाख रुपए, ठीक है। मतलब value of goods was the inputs की वैल्यू थी एक लाख रुपए और उस पर बारह हजार रुपए का जीएसटी है, ठीक है, क्योंकि एक लाख बारह हजार है ना inclusive of CGST and SGST, तो बारह हजार रुपए जीएसटी है। अब इस बारह हजार रुपए के जीएसटी को रिवर्स करना पड़ेगा। Inputs costing 80,640 inclusive of CGST and SGST are held in process, ठीक है। तो अभी इस पर, अ, जीएसटी का अमाउंट अगर डायरेक्टली आपको निकालना है तो ट्वेल्व बाई हंड्रेड एंड ट्वेल्व कर लो, 80,620 इंटू ट्वेल्व बाई हंड्रेड एंड ट्वेल्व, ये कितना आता है 8,640, ये भी आपको रिवर्स करना पड़ेगा। उसके बाद finished goods valuing five lakh sixty thousand rupees are in stock. Input cost inclusive of CGST and SGST is 50% of the value. अच्छा, तो फिनिश्ड गुड्स भी आपके पास पड़े हुए हैं, लेकिन उनकी वो क्या है वैल्यू है प-, पांच लाख साठ हजार रुपए, ठीक है। ये खरीदे कितने में थे? ये आधे दाम पर खरीदे थे, ये आधे दाम पर खरीदे थे, तो पांच लाख साठ हजार का आधा कितना हो जाएगा? टू टू ज़ा फोर, टू एट ज़ा सिक्सटीन, अ, जीरो, दो लाख अस्सी हजार, ठीक है। ये दो लाख अस्सी हजार में खरीदे थे। अब दो लाख अस्सी हजार इज इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी, दो लाख अस्सी हजार इज इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी, तो इस पर जीएसटी कितना होगा? ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड एंड ट्वेल्व, तो उसका भी आपको, अ, रिवर्सल करना होगा। Two lakh eighty thousand into twelve by hundred and twelve, तो ये तीस हजार रुपए का भी आपको रिवर्सल करना होगा, ठीक है। उसके बाद input tax credit on capital goods lying in stock is 72,000. These goods were purchased on 1st August 2021. तो 1st August 2021 और input tax credit on capital goods lying in stock, अच्छा input tax credit पड़ा हुआ है ये आपको, तो कैपिटल गुड्स की वैल्यू नहीं दी आपको, सीधा Input Tax Credit की वैल्यू दे दी, राइट। 1st अगस्त 2021 को खरीदा गया था, तो 60 महीने, 60 महीने मानेंगे, और कितने महीने बचे हुए हैं अभी, तो देखो कितने महीने यूज हो गए। अगस्त, अच्छा कौन सा महीना चल रहा है ये, फर्स्ट मई ना, ठीक है। तो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, 11 महीने के लिए यूटिलाइज किया गया है। ये जो एसेट्स हैं ये 11 महीने के लिए, जो कैपिटल गुड्स हैं 11 महीने के लिए यूज हुए हैं, ठीक है। ये जो, अ, है 11 महीने के लिए यूज हुए हैं, ठीक है। अगर 11 महीने के लिए यूज हुए हैं, 11 महीने यूज हुए हैं, कितने महीने यूज हुए? अगस्त 21 ना, और हम बात करें अप्रैल तक की, तो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, सॉरी 9 महीने, 11 पता नहीं कैसे आ गया, फिर से काउंट करें, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, हाँ 9 महीने, 9 महीने यूज हुए। अगर 60 में से 9 हटा दो, 60 में से 9 माइनस कर दो, तो 51 मंथ्स की लाइफ अभी भी बाकी है। तो 51 by 60 of 72,000 has to be reversed, ठीक है। 51 by 60 of 72,000 has to be reversed. Balance in the electronic credit ledger is 1,50,000 rupees. Balance कितना है? 1,52,000 रुपीज। चलो आ जाओ देखते हैं, काफी interesting question. Department has asked Royal Limited to reverse the credit taken on inputs referred above. However, Royal Limited contends that credit once validly taken is infeasible and not required to be reversed. पागल है। What would be your answer if the balance in electronic credit ledger as on 30th April 22 was 1 lakh rupees? तो देखो, आइए देखते हैं कितना रिवर्स करना होगा। तो सबसे पहले तो ये 12,000 रिवर्स करना होगा। सबसे पहले ये 12,000 रिवर्स करें, उसके बाद ये 80,640 का 12 बाई 112, 80,640 का 12 बाई 112 कितना आया? 8640। ये रिवर्स करें, ये रिवर्स करें, ठीक है। उसके बाद फिनिश्ड गुड्स वाला 5,60,000, तो 5,60,000 का आधा ही इनपुट कॉस्ट था और इसका 12 बाई 112 कितना आता है? 30,000। 30,000 ये हम रिवर्स करें, ठीक, ये हो गया। उसके बाद इधर देखो input tax credit on capital goods lying in stock 72,000 rupees, तो 72,000 का कितना रिवर्स करना है? इंटू 51 बाई 60, 61,200 इसका रिवर्स करना है, ठीक है। 61,200 इसका रिवर्स करना है। तो टोटल कितना रिवर्स करना है? 12,000 प्लस 8640 प्लस 30,000 प्लस 61,200, 111,840 रिवर्स करना है, 111,840 रिवर्स करना है।
बैलेंस हमारे पास ऑलरेडी कितना पड़ा हुआ है? बैलेंस हमारे पास ऑलरेडी पड़ा हुआ है one lakh fifty two thousand rupees का। तो क्या हमें कुछ भी पे करने की जरूरत है? हमें कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं है। 152 हमारे पास बैलेंस पड़ा हुआ है और 111,840 का हमें रिवर्सल करना है। तो बस अभी फर्क क्या हो जाएगा, 111,840 हम रिवर्स करेंगे और जो भी बैलेंस होगा वो लैप्स हो जाएगा। ठीक है, तो वन, अ, one lakh fifty two thousand में से one lakh eleven thousand eighty, uh, eight forty हम लोग रिवर्स कर देंगे और ये जो 40,160 है ये लैप्स हो जाएगा। नेक्स्ट पूछा है, अगर इसमें Input Tax Credit में बैलेंस, अ, क्रेडिट लेजर में बैलेंस सिर्फ 1 लाख रुपए का होता तो हमें तो 111,840 रिवर्स करना है, पर 1 लाख का ही बैलेंस है तो 1 लाख का तो इसी से सेट ऑफ हो गया, 11,840 हमें पे करना होता। If the balance in electronic credit ledger as on 1st May 2022 is to 1 lakh rupees, then Roy Limited will have to pay one lakh eleven thousand eight forty minus 1 lakh, that is 11,840 pay कर देना पड़ जाता। ठीक है, आओ सर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। PQR Limited, a registered person supplying taxable goods in Jaipur, has opted to pay tax on composition scheme under section 10 with effect from 28th February 23. It provides following information relating to balance of input tax credit lying on 27th February 23. Inputs lying in stock as such valued at 168 inclusive of CGST and SGST 12%. तो इसका रिवर्सल करना होगा, अगर आप कॉम्पोजिशन में जा रहे हो तो आपको इसका रिवर्सल करना होगा। तो let's see, one lakh sixty eight thousand into twelve by hundred and twelve कितना, 18,000। 18,000 का आपको रिवर्सल करना होगा। ठीक है, आगे देखो, Inputs contained in finished goods where tax invoice is not available relating to such inputs, but it is known that market price of such inputs inclusive of CGST and SGST on 28th February 22 is, uh, 23 is 89,600. तो जब इनवॉइस आपके पास अवेलेबल नहीं होती है तो मार्केट वैल्यू के बेसिस पर ही आपको आईटीसी को रिवर्स करना होता है। तो 89,600 into 12 by 112 कितना आता है, 9,600। तो 9,600 का रिवर्सल आप करोगे। ठीक, input tax on capital goods purchase on 25 October 2022 is 72,000 rupees. ठीक है, अभी 60 मंथ्स की आपको लाइफ माननी है, 25 अक्टूबर, तो पूरा अक्टूबर आपने यूज किया, मतलब भले ही 5 दिन यूज किया लेकिन ठीक है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, 5 महीने आपने यूज किया, 55 मंथ्स की लाइफ बाकी है। तो 55 by 60 of this, 55 by 60 of 72,000, 55 by 60 of 72,000 कितना आता है, 66,000 का आपको रिवर्सल करना होगा। 66,000 का आपको रिवर्सल करना होगा। क्या कुछ और भी बचा है? Balance in electronic credit ledger is 1,10,000 rupees. Decide whether PQR Limited is eligible for input tax credit lying, uh, uh, lying on 27th February. Yes, of course. कितना आया टोटल? 18,000 plus 9,600 plus 66,000, यह आया 93,600. 93,600 ये मेरा आया। अब क्योंकि मेरे पास बैलेंस ही पड़ा हुआ है 1,10,000 का, तो 93,600 बहुत आराम से इस पर रिवर्स कर दूंगा और बचा हुआ जो भी होगा, मतलब 1,10,000 माइनस एमआरसी, ये 16,400 मेरा लैप्स हो जाएगा। ठीक है, 16,400 लैप्स हो जाएगा। आइए सर आगे चलते हैं। तो यही लिखा हुआ है 16,400 शैल लैप्स। नेक्स्ट हमारे पास जो कॉन्सेप्ट आता है, छोटा सा कॉन्सेप्ट है, और वो कॉन्सेप्ट ये है कि section 18 subsection 6 read with rule 42 and rule forty, uh, 44 6 amount payable on supply of capital goods और plant and machinery on which ITC has been taken. अब सुनो मेरी बात यहां पर ध्यान से, जिन कैपिटल गुड्स पर और प्लांट एंड मशीनरी पर आप आईटीसी ले चुके थे, अगर वो आप सप्लाई करते हो, वो आप आगे चलकर बेचते हो, वो आप आगे चलकर सप्लाई करते हो, क्या लिखा हुआ है, सप्लाई करते हो। अब एक बात बताओ, सप्लाई वाले चैप्टर में शेड्यूल 1 पढ़ा था, शेड्यूल 1 में 4 पैराज थे, चारों पैराज में से पहला पैरा क्या था, परमानेंट ट्रांसफर या डिस्पोजल ऑफ बिजनेस एसेट्स जिन पर आईटीसी ली जा चुकी है उसको भी सप्लाई माना जाता है। और जब भी ये सवाल में ये जब भी मैं ये चीज बताता हूं, आप में से कई सारे लोगों के दिमाग में सवाल आता है कि सर अगर हम विदाउट कंसिडरेशन इसको ट्रांसफर कर भी रहे हैं तो भी सप्लाई अगर मान भी लिया तो जीएसटी निकलेगा कैसे? अब आओ समझते हैं जीएसटी कैसे निकलेगा। अगर आप बिजनेस वाले एसेट्स को या प्लांट एंड मशीनरी को सप्लाई करते हो, सप्लाई में कुछ भी हो सकता है, विद कंसिडरेशन भी विदाउट कंसिडरेशन भी, ठीक है, क्योंकि पैरा 1 में विदाउट कंसिडरेशन लिखा है तो विदाउट कंसिडरेशन भी हो सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो सप्लाई तो हो गया, अब उस पर जीएसटी कैसे कैलकुलेट किया जाएगा? If capital goods or plant and machinery on which ITC has been taken are supplied outward by the registered person, he must pay an amount that is higher of the following. ठीक है, higher of the following, ITC taken on such goods reduced by 5% per quarter of a year or part thereof from the date of issue of invoice for such goods, that is ITC pertaining to remaining useful life of the capital goods. Her quarter के लिए 5-5% माइनस करो, जितना भी आईटीसी बचा है वो, या टैक्स ऑन ट्रांजैक्शन वैल्यू। ठीक है, अभी आपको समझ में आ रहा है, अभी आपको समझ में आ रहा है। अगर आपने कोई परमानेंट ट्रांसफर किया, ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया था कि मेरे बिजनेस वाले ऑफिस में एसी लगा हुआ है, बिजनेस पर्पस के लिए यूज हो रहा है, ठीक है, मैंने उसको परमानेंटली ट्रांसफर कर दिया, फ्री ऑफ कॉस्ट किया, तो ट्रांजैक्शन वैल्यू तो जीरो आ गई, ट्रांजैक्शन वैल्यू जीरो आ गई, ठीक है, लेकिन उस पर जितना भी आईटीसी मैंने लिया होगा, उसको जितने भी महीने मैंने यूज किया, जितने भी क्वार्टर्स मैंने यूज किया, आईटीसी में से 5% पर क्वार्टर में रिड्यूस करता रहूंगा, और अब जो भी अगर कुछ बचेगा तो उसको मैं पे कर दूंगा, ठीक है। और अगर 5 साल के बाद मैंने ट्रांसफर किया तो कुछ नहीं, 5 साल के बाद अगर मैंने ट्रांसफर किया तो कुछ भी जीएसटी नहीं लगेगा, क्योंकि 5% पर क्वार्टर 5 साल में तो आकर खत्म हो जाएगा ना। 5 साल में आके, 5 साल ही तो लाइफ मानी जा रही है किसी भी कैपिटल गुड्स की, तो 5 साल में आप देखो कितने क्वार्टर्स आएंगे, एक, एक साल में 4 क्वार्टर, 20 क्वार्टर्स, 5% पर क्वार्टर, 20 क्वार्टर्स के लिए आपने रिड्यूस किया, 100% रिड्यूस हो गया आपका जीरो, आपको कोई जीएसटी पे नहीं करना, ठीक है, ये वाली चीज है।
चलिए सर आइए आगे चलते हैं। ये हो गया। ITC pertaining to remaining useful life of the capital goods should be computed separately for ITC of CGST, SGST, UTGST, IGST, where the amount so determined exceeds the tax payable on the transaction value of the capital goods, such amount need to be paid and thus should be added to the output tax liability. <clears throat> ठीक है, तो अगर कुछ देना बनता है तो वो आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में आपका ऐड हो जाएगा। If refractory bricks, molds and dies, jigs, fixtures are supplied as scrap, the taxable person may pay tax on the transaction value. तो अगर ये सारी चीजें की हैं तो ट्रांजैक्शन वैल्यू पर आप टैक्स पे कर सकते हो। आईटीसी वगैरह का रिवर्सल करने की या आईटीसी वाला पे करने की कोई जरूरत नहीं है। Under Rule 44(6, ITC involved in remaining useful life in months of the capital goods is reversed on pro rata basis, taking the useful life of, uh, useful life of 5 years. ठीक है, अब आइए सर कुछ सवाल करते हैं तो आपको थोड़ी ज्यादा क्लैरिटी निकल कर आएगी। XYZ Limited, a supplier of goods, has purchased capital goods under cover of invoice dated 1st October 22, 1st October 22 for four lakh thirteen thousand rupees inclusive of GST 9% and 9%, यानी 18% का GST inclusive है। तो कितना GST है इसमें? 4,13,000 पर अगर देखें, 4,13,000 पर अट्ठारह बाई एक सौ अट्ठारह, सिक्सटी थ्री थाउजेंड रुपीज का GST इसके अंदर इन्वॉल्व है। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ? After taking it for business use, the said capital use was supplied for 285 on 26th April 2023. Explain the input tax treatment in this case. अच्छा, कितने क्वार्टर के लिए यूज किया गया? तो देखो फर्स्ट अक्टूबर ना, तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर एक क्वार्टर, जनवरी फरवरी मार्च दूसरा क्वार्टर, अप्रैल मई जून तीसरा क्वार्टर, तीन क्वार्टर के लिए यूज किया गया। तो तीन क्वार्टर्स के लिए 5% आप रिड्यूस करोगे, मतलब इंटू 0.05 इंटू 3, ये इतना आप माइनस करोगे तो एम प्लस 63,000 में से आपने इतना, अरे यार 63,000 ही आया, 63,000 ही था ना। देखो 4,13,000 का 18 बाई 118, 4,13,000 का 18 बाई 118, ये जीएसटी वाली वैल्यू आई। इसमें पर क्वार्टर 5% आप माइनस करो, इंटू 0.05 इंटू 3, ये आपने माइनस किया। 63,000 में आप एमआरसी माइनस करोगे, 53,550 का आपको रिवर्स करना होगा। ठीक है, आपको 53,550 का रिवर्स करना होगा। अब देखो ट्रांजैक्शन वैल्यू कितनी है, ट्रांजैक्शन वैल्यू रिवर्स क्या करना होगा, बेसिकली आपको पे करना होगा, रिवर्स नहीं हुआ यहां पर पे करना होगा ना, क्योंकि आपने कैपिटल गुड्स का सप्लाई किया। तो 53,550 रुपीस आपको, अ, पे करना होगा। अभी 2,85,000 आपकी ट्रांजैक्शन वैल्यू है, तो 2,85,000 पे 53,550 लिख लेता हूं कहीं, 53,550, 2,85,000 अगर हम देखें, 2,85,000 पर अगर हम 18% का जीएसटी निकालें तो 51,300 रुपीस निकल कर आ जाता है। ठीक है, 51,300 रुपीस निकल कर आ जाता है। तो इन दोनों में से जो भी ज्यादा होगा वो आपको पे करना होगा, तो 53,550 आपको पे करना होगा।
ठीक है, 53,550 आपको पे करना होगा। यही यहाँ पर लॉ में लिखा हुआ है कि, अ, हायर पे करना होगा, amount that is higher of the following, ITC taken reduce by 5% per quarter या टैक्स ऑन ट्रांजैक्शन वैल्यू, जो भी ज्यादा होगा वो आपको पे करना होगा। ठीक है, तो आइए सर देखते हैं यहाँ पर डेट ऑफ इनवॉइस क्या है। Date of invoice is first October 2022, first October 2022। Date of supply, date of supply is 26 April 2023। ठीक है, उसके बाद कितने क्वार्टर्स हो गए, 3 क्वार्टर्स हो गए, तो four lakh thirteen into eighteen by hundred and eighteen, ये जीएसटी पे किया था 63,000। ठीक, और रिडक्शन कितना करना होगा, 9,450 का रिडक्शन करना होगा, तो 53,550 का ये आ जाएगा। और ट्रांजैक्शन वैल्यू कितनी थी, 2,85,000 की, इस पर कितना आया था, 51,000 समथिंग आया था ना, 2,85,000 इंटू 18%, 51,300। ठीक है, तो हायर क्या हुआ, हायर ये हुआ आपका 53,550, तो ये हैव टू पे 53,550। ठीक है, हायर ये हो जाएगा, राइट। चलो आओ next question, question number 46। What would be your answer if capital goods being refractory bricks are removed as scrap at transaction value of 25,000 on 29th March 2023? Refractory bricks वगैरह में इसी पर आप 18% का जीएसटी निकाल लो और वो आप पे कर दो, बस ट्रांजैक्शन वैल्यू पर ही निकाल लो और इसी को आप पे कर दो। ठीक, क्वेश्चन नंबर 47 आप अपने आप से कर लीजिएगा, ये आप लोगों से हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 47 आप अपने आप से कर लीजिएगा, इसका सॉल्यूशन मैं आपको दे दूंगा, ये आपसे हो जाएगा। Section 18 subsection 3 read with rule 41 transfer of ITC on account of change in constitution of registered person. Change in constitution of registered person अगर होगा तो फिर क्या करना होगा। ठीक, चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब सिंपली क्या हो जाता है, मर्जर, डीमर्जर, अमालगमेशन वगैरह हो गया, transfer of ownership, change in ownership, ये सब। In case of sale, merger, demerger, amalgamation, transfer or change in ownership of business, etc., ITC that remains unutilized in the electronic credit ledger of the registered person can be transferred to the new entity provided there is a specific provision for transfer of liabilities in such change of constitution. ठीक है, तो जो भी आईटीसी है, amalgamating com-, sorry, amalgam-, हाँ, amalgamating company का जो भी, अ, आईटीसी वगैरह है वो अमलगमेटेड कंपनी तक जा सकता है अगर कॉन्ट्रैक्ट में ये सारी चीजें मेंशन हो तो। It has been clarified that transfer or change in the ownership of business includes transfer or change in the ownership due to death of the sole proprietor. ठीक है। In case of demerger, ITC will be apportioned in the ratio of the value of assets of new units as specified in the demerger scheme. तो value of assets के basis पर, अ, आईटीसी का proportion, uh, apportionment किया जाएगा। ठीक, उसके बाद Here, value of assets means the value of entire assets of the business irrespective of whether ITC has been availed thereon or not. The registered person should furnish the details of such change in constitution on the common portal in form GST ITC 02 and submit a certificate from practicing chartered accountant or cost accountant certifying that the change in constitution has been done with the specific provision for transfer of liabilities. Upon acceptance of such details by the transferee on the common portal, the unutilized ITC gets credited to his electronic credit ledger. The transferee should record the inputs and capital goods so transferred in the books of accounts. So ये पूरा थियोरेटिकल है, इसको आप लोग अपने आप से भी पढ़ सकते हो, इसमें मेरे समझाने का कुछ है नहीं, ठीक है। R Limited, a registered company engaged in supplying taxable goods, is being sold to X Limited with specific provision for transfer of liabilities. ठीक है, तो R Limited बिक रही है किसको? X Limited को बिक रही है और transfer of liabilities के बारे में specific provision दिया हुआ है। The unutilized credit in respect of CGST and SGST is 48,000 and 48,000 respectively. Now X Limited wants to utilize such credit remaining unutilized. Discuss its eligibility. तो ये बिल्कुल भी eligible है, ठीक है। तो जो जो करना है वो सारा प्रोसीजर, बस प्रोसीजर आपको लिखना है, एलिजिबल तो है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आओ देखो। R Limited, a registered manufacturer, demerged its entity into RX Cement and RY Steel Limited. ठीक है, तो एक आपके बिजनेस है, उसने अपनी एंटिटी का डीमर्जर कर लिया, तो दो पार्ट्स में टूट गई वो कंपनी, आरएक्स सीमेंट और RY Steel. Total value of assets of R Limited is 25 lakh rupees and unutilized credit on account of CGST, SGST, IGST amounted to 60,000, 45,000, 84,600 respectively. The value of assets of RX Cement Limited and RY Steel Limited is 12 lakh and 13 lakh respectively, obtained as per the scheme. Discuss the eligibility of credit transferred to the new units account of demerger. कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बहुत ही ज्यादा सिंपल वाला है ये तो, ठीक है, बहुत ही सिंपल है। तो सीजीएसटी क्या होगा? CGST, SGST, IGST, total credit कितना हो जाएगा आपका? टोटल क्रेडिट हो जाएगा 60 प्लस 45 प्लस 84, 60 प्लस 45 प्लस 84 कितना आ जाता है? जितना भी आ जाता है ये, ये 12:13 के रेशो में अपोर्शन कर दिया जाएगा। इट्स वेरी सिंपल, ठीक है। जितने भी एसेट्स होते हैं एसेट्स के बेसिस पर, एसेट्स के बेसिस पर अपोर्शन किया जाता है। तो एसेट्स कितने के? 12 लाख और 13 लाख के एसेट्स हैं, तो एसेट्स के प्रोपोर्शन पर 12:13 के रेशियो पर अपोर्शन कर दिया जाएगा, ठीक है। तो वैल्यू ऑफ एसेट्स कितने हैं आपके पास? वैल्यू ऑफ एसेट्स हैं 25 लाख, 12 लाख, 13 लाख, ठीक है। <clears throat> अच्छा, क्रेडिट कितना? 60 प्लस 45 प्लस 84 600, 60 प्लस 45 प्लस 84,600 कितना आया? 189,600।
ठीक है, इसको ट्वेल्व इज टू थर्टीन के रेशियो में बांट दो, नाइन्टी वन, uh, डबल जीरो एट, ठीक, ninety one double zero eight, eight ninety eight five ninety two, ठीक, बस और कुछ है नहीं। डन, वेरी सिंपल। आइए सर नेक्स्ट रूल पर चलते हैं, नेक्स्ट रूल चलेंगे and this will be the last rule. उसके बाद हमारे पास कुछ, अ, कॉम्प्रिहेंसिव टाइप के क्वेश्चंस हैं, उनको एक आध क्वेश्चन मैं आपको करा दूँगा, बाकी क्वेश्चन आप अपने आप होमवर्क में कर पाओगे। ठीक है, rule 41 A, transfer of ITC on obtaining separate registrations for multiple places of business within a state या यूनियन टेरिटरी। एक ही स्टेट के अंदर अगर आपने मल्टीपल रजिस्ट्रेशंस लिए तो फिर आईटीसी का ट्रांसफर किस तरह से होगा, वही यहाँ पर दिया हुआ है। तो section 25 enables a taxpayer to obtain separate registrations for multiple places of business in the state या union territory. The registered person transferor having separate, uh, registrations for multiple places of business within a state or union territory can transfer the unutilized ITC wholly or partly lying in his electronic credit ledger to any or all of the newly registered places of business <coughs> in the ratio of the value of assets held by them at the time of registration. Here, value of assets means the value of entire assets of the business irrespective of whether ITC has been availed thereon or not. The registered person should furnish the prescribed details on the common portal within a period of 30 days from obtaining such separate registrations. Upon acceptance of such details by the newly registered person on the common portal, the unutilized ITC gets credited to his electronic credit ledger. तो इसमें एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है सब कुछ, कुछ भी समझाने का है नहीं, आप अपने आप से इसको पढ़ सकते हो। और अब हम लोग कुछ मेजर कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चंस पर आ जाते हैं, जिस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो लेट्स डू वन थिंग, मैं एक दो क्वेश्चन करके दिखाता हूं आपको, या चलो चार क्वेश्चंस हैं, चलो कर लेते हैं, चार क्वेश्चंस हैं, चारों के चारों ही कर लेते हैं। <clears throat> ठीक है, Mister X, a supplier of goods, pays GST under regular scheme. Mister X is not eligible for any threshold exemption. He has made the following outward taxable supplies in tax period. Intra-state पर 16 लाख सप्लाई किया, इंटरस्टेट 6 लाख रुपए सप्लाई किया। He has also furnished the following information in respect of purchases made by him in that tax period. तो क्या हुआ ये? He has also furnished the following information in respect of purchases made. तो परचेज क्या? इंट्रा स्टेट परचेज हुई 10,80,000 की, इंटर स्टेट परचेजेस हुई 1,50,000 की। Mister X has following ITCs with him at the beginning of the tax period: CGST, I, SGST, IGST. Rate of CGST, SGST, IGST is 9, 9, 18. Both inward and outward are exclusive of taxes whenever applicable.
All the conditions necessary for availing the ITC have been fulfilled. Compute net GST payable by Mr. X during the tax period. Make suitable assumptions when, uh, where required. ठीक है, तो एक काम करते हैं, सबसे पहले आउटपुट टैक्स लायबिलिटी निकालते हैं। तो आउटपुट टैक्स लायबिलिटी कैसे निकलेगी आपकी? आउटपुट टैक्स लायबिलिटी, तो आपने intra state supply of goods किया 16 लाख, इस पर 9% 9% आपका सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा, सॉरी आईजीएसटी लगेगा, पूरा 18% के रेट से आईजीएसटी लगेगा। आउटपुट इंटर स्टेट 6 लाख रुपए, क्या कर रहा हूं मैं भी, सही तो बोल रहा था। इंट्रा स्टेट पे 9% 9% और इंटर स्टेट पे सीधा 18%, ठीक है, इंटर स्टेट पे 18%, ठीक है। 6 लाख का 18% कितना आता है? 1,08,000 रुपए आ जाता है। 1,18,000 रुपए ये आ गया, सॉरी 1,08,000, 1,08,000 ये आ गया। इंट्रा स्टेट सेल हुई मेरी 16 लाख रुपए की, 144, 144, 144, 144 की ये हो गई। आउटपुट लायबिलिटी टोटल आई 144, 144, 108, ठीक है। आउटपुट लायबिलिटी मेरी आ गई। Input tax, input tax credit मेरे को कितना मिलेगा? इंट्रा स्टेट 10,80,000 है, ठीक है, इंटर स्टेट 1,50,000 है, और ओपनिंग ये है, तो ओपनिंग वाला लिखें सबसे पहले 40,500, 40,500, 90,000, 90,000, ठीक। Purchases during the month intra state 10,80,000 है, तो 9% 9%, 97,200। Intra state, sorry inter state 1,50,000, 27,000, ठीक। 40,500 प्लस 97,200। टोटल सीजीएसटी का क्रेडिट कितना अवेलेबल है मेरे पास? 137,700। टोटल एसजीएसटी का क्रेडिट मेरे पास कितना अवेलेबल है? 137,700। और टोटल आईजीएसटी का क्रेडिट मेरे पास कितना अवेलेबल है? 90,000 प्लस 27,000, 1,17,000। टोटल आईजीएसटी का क्रेडिट मेरे पास 1,17,000 अवेलेबल है।
ठीक है, आईजीएसटी की लायबिलिटी है एक लाख आठ हजार, तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, टोटल आउटपुट लायबिलिटी देखूं, एक चवालीस, एक चवालीस, एक आठ, ठीक। सबसे पहले आईजीएसटी का क्रेडिट यूटिलाइज करेंगे एक लाख आठ हजार का, ठीक, एक लाख आठ हजार का आईजीएसटी का यूटिलाइज किया, ये आया एक लाख चवालीस हजार, एक लाख चवालीस हजार, ये आ गया नील। ठीक है, अब आईजीएसटी का कितना क्रेडिट बचा है मेरे पास, आईजीएसटी का नाइन थाउजेंड रुपीज का क्रेडिट मेरे पास बचा हुआ है। ठीक है, अब सीजीएसटी को अगर देखते हैं तो सीजीएसटी और एसजीएसटी की आउटपुट लायबिलिटी तो वही है वन फोर्टी फोर, वन फोर्टी फोर। ठीक है, अच्छा क्रेडिट अगर हम देखें तो क्रेडिट इसका वन थर्टी सेवन सेवन हंड्रेड है और इसका भी वन थर्टी सेवन सेवन हंड्रेड है, तो क्रेडिट्स भी बराबर ही है, one thirty seven seven hundred, one thirty seven seven hundred के क्रेडिट्स है। ठीक है, आओ देखते हैं अभी हम क्या करें कि हमारी लायबिलिटी मिनिमाइज हो जाए। अभी हम क्या करें कि हमारी लायबिलिटी मिनिमाइज हो जाए, <clears throat> राइट। तो हमारे पास आउटपुट सीजीएसटी 144 है, आउटपुट एसजीएसटी 144 है, हमारे पास आउटपुट सीजीएसटी 144 है, आउटपुट एसजीएसटी हमारे पास 144 है, और हमारे पास जो सीजीएसटी और एसजीएसटी के ये क्रेडिट्स हैं ये 137,700 और 137,700 के हैं। एक काम करते हैं, एक सिंपल सा काम करते हैं, सीजीएसटी की लायबिलिटी में ऐसा करते हैं कि सीजीएसटी की लायबिलिटी निल आए। देखो हमें अमाउंट जो पे करना है वो तो सेम ही अमाउंट पे करना होगा, ठीक है, क्योंकि सेम आउटपुट लायबिलिटी है और सेम Input Tax Credit है। तो अब हम, हमें जो भी पे करना होगा वो तो हमें जो भी फाइनल कैश में हमें पे करना होगा वो कैश वाली जो वैल्यू आएगी वो तो सेम ही आएगी। ठीक है, तो अब एक काम करते हैं, लेट्स स्टिक टू वन, या तो सीजीएसटी पे करें या तो एसजीएसटी पे करें। ठीक है, तो एक काम करते हैं, सीजीएसटी को पे नहीं करते, एसजीएसटी को पे करते हैं। तो सीजीएसटी इफ वी वांट कि हमें सीजीएसटी ना पे करना पड़े, ठीक है, इफ वी वांट कि सीजीएसटी ना पे करना पड़े, balance to be paid CGST में निल आ जाए, balance to be paid CGST में निल आ जाए, तो सीजीएसटी का पूरा क्रेडिट यूटिलाइज करना होगा one thirty seven seven hundred, one thirty seven seven hundred. मतलब इसके लिए यहां पर आईजीएसटी का क्रेडिट यूटिलाइज करने के बाद वन थर्टी सेवन सेवन हंड्रेड आना चाहिए। ठीक है, तो आईजीएसटी का कितना क्रेडिट हम सीजीएसटी में यूटिलाइज करें, one lakh forty four thousand minus one thirty seven seven hundred, six thousand three hundred का आईजीएसटी का क्रेडिट हम सीजीएसटी के अगेंस्ट यूटिलाइज कर लें। ठीक है, और नाइन थाउजेंड में से सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड हटा, ये टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड का क्रेडिट हम एसजीएसटी के अगेंस्ट यूटिलाइज कर लें। अभी रुक जाओ, अभी मैं दोबारा बताऊंगा तो आपको समझ में आएगा, अभी बस देखते जाओ। ठीक है, उसके बाद one forty four minus two thousand seven hundred, वन फोर्टी वन थ्री हंड्रेड, ठीक, वन थर्टी सेवन सेवन हंड्रेड, तो पे कितना करना पड़ा? 3600। अब सुनो मेरी बात जरा ध्यान से, मुझे एनीवे 3600 तो पे करना ही पड़ता। मेरे पास आईजीएसटी का क्रेडिट था 117 का, वन लाख एट थाउजेंड यूटिलाइज करने के बाद 9000 का अनयूटिलाइज्ड क्रेडिट पड़ा हुआ था। इस 9000 के क्रेडिट को मैं सीजीएसटी एसजीएसटी में जैसे मर्जी चाहे यूटिलाइज कर सकता था। ठीक, मैंने आपको क्या बताया, जिसके पास क्रेडिट कम होता है उसके अगेंस्ट यूटिलाइज कर लो। ठीक, यहां दोनों के पास लायबिलिटी भी बराबर, यहां दोनों के पास क्रेडिट भी बराबर। तो अब हमारा एम क्या होगा? अब हमारा एम ये होगा कि सीजीएसटी या एसजीएसटी में से कोई एक निल आ जाए, कोई एक निल आ जाए। ठीक है, मैंने सीजीएसटी को निल मान लिया। अब सीजीएसटी की अगर फाइनल कैश में पेमेंट निल चाहिए मुझे, तो मुझे सीजीएसटी का पूरा क्रेडिट यूटिलाइज करवाना पड़ेगा। तो अगर सीजीएसटी का क्रेडिट कितना है, 137,700 का है, मतलब आईजीएसटी का क्रेडिट यूटिलाइज करने के बाद 144 में आईजीएसटी का क्रेडिट यूटिलाइज करने के बाद the balance should be 137,700। तभी तो मैं सीजीएसटी का क्रेडिट पूरे यूटिलाइज करवाऊंगा और सीजीएसटी की लायबिलिटी निल आएगी। ठीक है, तो मैंने, मैं कितना करूं, इट्स लाइक 144, 1,44,000 माइनस आईजीएसटी का credit is equal to 137,700। Why do we need 137,700? क्योंकि सीजीएसटी का क्रेडिट 137,700 है। तो अगर 137,700 की लायबिलिटी में से मैंने 137,700 का क्रेडिट यूटिलाइज कर लिया तो लायबिलिटी निल हो जाएगी। तो बस अब आपको ये आईजीएसटी की वैल्यू निकालनी है। तो 1,44,000 माइनस 137,700 इज इक्वल टू आईजीएसटी, ये आपको कैलकुलेट करना होगा और ये आया 6,300। 9,000 में से 6,300 यहां यूटिलाइज हो गया, बचा कितना 2,700, वो उधर चला गया, एसजीएसटी में चला गया। अगर आप चाहते तो आप ऐसा भी कर सकते थे कि 6,300 एसजीएसटी के अगेंस्ट यूटिलाइज करते। अगर आप चाहते तो ऐसा कर सकते थे कि 6,300 एसजीएसटी के अगेंस्ट यूटिलाइज कर देते और एसजीएसटी की टोटल लायबिलिटी निल आ जाती, सीजीएसटी आपको 6,300 पे कर, सीजीएसटी फिर आपको 3,600 पे करना पड़ता, सीजीएसटी फिर आपको 3,600 पे करना पड़ता। अच्छा, और एक डाउट आ रहा होगा मन में, अगर मान लो ऐसा करें सर, अगर मान लो हम ऐसा कर लें, 9,000 बचा, पूरा का पूरा 9,000 यहां ले लिया, पूरा का पूरा 9,000 सीजीएसटी में ले लिया। अब देखो कितना हुआ, अगर मैंने पूरा का पूरा 9,000 सीजीएसटी में ले लिया तो 135 आया, ठीक, सीजीएसटी का क्रेडिट कितना है? 137,700, तो 135 यूटिलाइज किया, सीजीएसटी की लायबिलिटी निलाई 137,700 माइनस 135, 2700 का क्रेडिट अभी मेरे पास सीजीएसटी का पड़ा है, यस 2700 का सीजीएसटी का क्रेडिट, अ, क्रेडिट अभी मेरे पास पड़ा हुआ है। एसजीएसटी में के अगेंस्ट मैंने कुछ यूटिलाइज नहीं किया, एसजीएसटी की लायबिलिटी मेरी 1,44,000 आई और एसजीएसटी के अगेंस्ट मैंने 137,700 का क्रेडिट यूटिलाइज किया, 144 माइनस 137,700 कितना आया? 6,300। अब देखो मेरे पास 2,700 का क्रेडिट भी पड़ा हुआ है और उसके बावजूद मुझे 6,300 रुपीस पे करने पड़ रहा है, तो, तो बहुत ही बेवकूफी है। तो ऐसा करें कि कैश लायबिलिटी मिनिमाइज हो जाए, ठीक है, ऐसा करें कि कैश लायबिलिटी मिनिमाइज हो जाए। तो अगर किसी के मन में ये चल रहा हो ना कि सर सीजीएसटी के सारे के सारे क्रेडिट को यूटिलाइज करना ही क्यों है, इसीलिए करना है क्योंकि अगर आपने पूरा 9000 सीजीएसटी में कर दिया तो फिर 2700 का सीजीएसटी का क्रेडिट फालतू पड़ा रहा आपके पास और आपको कैश में 6300 पे करना पड़ा। लेकिन अब क्या हुआ, अभी अगर मैंने कहा कि सीजीएसटी के क्रेडिट को पूरा का पूरा अवेल कर दो, सीजीएसटी के क्रेडिट को पूरा यूटिलाइज चाहिए, अगर सीजीएसटी के क्रेडिट को पूरा यूटिलाइज करना है तो मतलब आईजीएसटी के क्रेडिट को 6300 सेटल करने के बाद 137,700 यहां पर लायबिलिटी आएगी, तब जाकर सीजीएसटी मेरा पूरा यूटिलाइज हो गया, सीजीएसटी का क्रेडिट मेरा पूरा यूटिलाइज हो गया, ठीक है। और उसके बाद कितना बचा, 2700 इधर बचा, 2700 इधर बचा, तो 1,44,000, 1,44,000 माइनस 2700, 141,300, इसमें से 137,700 माइनस किया तो 3600 मुझे पे करना पड़ा सिर्फ, ठीक है। तो आप लोग देख रहे हो क्रेडिट का प्रॉपर यूटिलाइजेशन किस तरह से हो रहा है। आई होप आपको समझ में आ रहा है, और अगर आपको समझ में आ रहा है, पसंद आ रहा है, फटाफट से लाइक कर दो, ठीक है। कि क्रेडिट का प्रॉपर यूटिलाइजेशन कैसे हो रहा है। क्रेडिट का मतलब ऐसे ही नहीं कि कहीं पर भी आप डाल दो, आपको अपनी कैश लायबिलिटी मिनिमाइज करनी है। प्रैक्टिकली सोचो ना, आपकी जेब से पैसा जा रहा है, ठीक है। ये सब आप बहुत आराम से आप कर पाओगे अगर आप इसमें अपना पैसा सोचो, आपकी जेब से पैसा जा रहा है तो आपको ये देखना है अपनी जेब से कैसा पैसा, कैसे कम से कम पैसा आप भेज पाओ, अपनी जेब से कैसे पैसा कम से कम जाए। अगर आप इस तरह से सोचोगे तो बहुत आराम से ये वाली सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। You have to minimise your cash liability, ठीक है। आओ मई 2018 का ये क्वेश्चन करते हैं, बस एक क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद के दो क्वेश्चंस आप लोग अपने आप से कर लोगे, मैं सॉल्यूशंस दे दूंगा, ठीक है। Mister Nimit, a supplier of goods, Mister Nimit, a supplier of goods, pays GST under regular scheme. He is not eligible for any threshold exemption. He has made the following outward taxable supplies in the month of August 22, intrastate, interstate. He has also furnished the following information in respect of purchases made by him from registered dealers. Intrastate, interstate, opening balances आपके पास पड़े हुए हैं, रेट 9918 है, both inward are exclusive of taxes, condition सारे के सारे फुलफिल हो गई हैं, नेट जीएसटी पेबल आपको निकालना है, ठीक है, आपको नेट जीएसटी पेबल निकालना है। आओ देखो, आउटपुट लायबिलिटी कितनी आएगी पहले? इंट्रास्टेट 6 लाख आउटपुट लायबिलिटी, इंटरस्टेट 2 लाख पर 18%, 36,000, इंट्रास्टेट 6 लाख पर 99, 54। This is your output liability, ठीक है, this is your output liability. Input tax credit देखते हैं कितना कितना है। तो ओपनिंग कितना था? 15, 35, 20, ठीक। उसके बाद परचेज किया, intra state purchase 4 lakh rupees, 36,000, inter state purchase 50,000, 18%, 9,000, 15,000 plus 36,000, 51,000, 29,000, ठीक है, ये आपके पास आ गया है। अब आप देखो आउटपुट लायबिलिटी 54, 54, 36, ठीक। सबसे पहले आईजीएसटी का क्रेडिट यूटिलाइज करें 29, आईजीएसटी की लायबिलिटी ही अभी पेंडिंग है, 36 माइनस 29 कितना आया? 7,000 रुपीस, ठीक। अब आईजीएसटी की लायबिलिटी हो गई। अब सीजीएसटी में देखो, सीजीएसटी में हम क्या कर सकते हैं, बैलेंस देख लें पहले तो, 54, 54 और 7, ठीक है, 54,000, 54,000 और 7,000। अच्छा, अब सीजीएसटी का कितना क्रेडिट है? सीजीएसटी का 51,000 का क्रेडिट है, तो 51,000 का क्रेडिट हमने यहां पर यूटिलाइज किया, ये कुछ नहीं, ये कुछ नहीं, 3,000, 54,000, 7,000। एसजीएसटी का क्रेडिट कितना है? एसजीएसटी का भी क्रेडिट 51,000 है, ठीक है। एसजीएसटी का भी क्रेडिट कितना है? एसजीएसटी का क्रेडिट 51,000 है। अरे यार, एसजीएसटी का 51 नहीं है, सॉरी, 35 प्लस 36, 71,000, 71,000 का क्रेडिट है, ठीक है। अब 71,000 का क्रेडिट है तो एक काम करते हैं, 54,000 तो यहां यूटिलाइज हो गया और 71,000 में से कितना बचा, फिफ्टी सेवनटीन थाउजेंड बचा, तो पूरा सेवन, 7,000 इधर भी यूटिलाइज किया जा सकता है, ठीक है। एसजीएसटी का क्रेडिट आईजीएसटी की लायबिलिटी के अगेंस्ट यूटिलाइज किया जा सकता है, सीजीएसटी की लायबिलिटी के अगेंस्ट नहीं यूटिलाइज किया जा सकता। तो सीजीएसटी की टोटल लायबिलिटी 3,000 आई, इसकी नील आई, इसकी नील आई, और अभी भी एसजीएसटी का क्रेडिट 10,000 का कैरी फॉरवर्ड होगा। एसजीएसटी का 10,000 का क्रेडिट अभी भी कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, ठीक है। एसजीएसटी का 10,000 का क्रेडिट अभी भी कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, ठीक। चलो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं हम लोग, ठीक है, ये जल्दी से हो गया तो कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 52 देखो, मई 2018 5 मार्क्स का क्वेश्चन, ठीक है, मई 2018 5 मार्क्स का क्वेश्चन है। Let's look at it. Messrs Pradyumna Corporation, Messrs Pradyumna Corporation Private Limited, a registered dealer of Mumbai, furnishes you the following information for the month of October 22. Intra-state sale of taxable goods out of the above 50,000 was received as advance in September 22. 2 lakh रुपए इंट्रा स्टेट सेल, अब सेल की 2 लाख रुपए, ठीक है, और यहां पर ये 50,000 रुपए का एडवांस हुआ जो कि सितंबर 22 में मिल चुका था। अब सितंबर 22 में 50,000 रुपए का एडवांस मिला था, तो क्या सितंबर 22 में इस पर जीएसटी लगाया गया होगा? नहीं, क्योंकि गुड्स की सप्लाई के केस में अगर एडवांस मिलता है तो उस पर जीएसटी तभी लगता है जब एक्चुअली सामान होता है, जब एक्चुअली सप्लाई होती है, राइट। तो अक्टूबर 2022 में 2 लाख रुपए की सप्लाई हुई, इसमें से 50,000 रुपए पिछले महीने मिल चुका था, कोई बात नहीं, टैक्सेबिलिटी इसी साल आएगी, इसी महीने आएगी। Goods purchased from unregistered dealer purchased on 20th October 22, 10,000 in case of interstate and balance intrastate. Unregistered dealer से अगर आपने परचेज किया है तो उस पर कुछ भी आपको जीएसटी नहीं मिलेगा, ठीक है। Received for services by way of labor contracts for repairing a single residential unit otherwise than as a part of residential complex, it is an intra-state transaction, ठीक है। तो रिपेयर्स के लिए अगर आप करते हो तो रिपेयर्स के लिए आपको आईटीसी मिल जाता है इस 50,000 रुपए का, क्योंकि इंट्रा स्टेट है तो इसका आपको क्रेडिट मिल जाएगा। Professional fees paid to Miss Uddadhi located in non taxable territory, it amounts to interstate transaction. Interstate transaction है 50,000 और प्रोफेशनल फीस पे की है तो इस पर जो भी इंटरस्टेट है ना, तो फिर जो भी आईजीएसटी होगा वो आपको उसका क्रेडिट मिल जाएगा। Compute GST liability of Messrs Pradyumna Corporation Private Limited for the month of October 22. Assume the rates of GST as under CGST, SGST, uh, IGST. Turnover of Messrs Pradyumna Corporation was 2 crore rupees in the previous financial year, right? तो G, uh, GST liability हम लोगों को कैलकुलेट करनी होगी।
आई थिंक मैंने ना कुछ गड़बड़ बोल दिया है। ये इनवर्ड सप्लाईज नहीं थे, ये इनवर्ड सप्लाईज नहीं थे, ये एक्चुअली आपके वो थे, सारे के सारे आउटवर्ड सप्लाईज थे, सारे के सारे आउटवर्ड सप्लाईज थे। तो किस पर जीएसटी देना है किस पर नहीं देना वो वाली बात, ठीक है। तो intra state sale of taxable goods, इस पर तो आपको जीएसटी देना ही होगा, ठीक है। तो दो लाख रुपए की वैल्यू है, इस पर आपको जीएसटी देना होगा। इंट्रा है इंटर है, इंट्रा है तो नाइन परसेंट नाइन परसेंट, अठारह हजार सीजीएसटी, अठारह हजार एसजीएसटी, और टोटल कितना आया छत्तीस हजार, टोटल आ गया छत्तीस हजार, ठीक। Next, goods purchase from unregistered dealer. Unregistered dealer से अगर मैंने सामान खरीदा है, अनरजिस्टर्ड डीलर से अगर मैंने सामान खरीदा है तो इस पर तो कुछ भी नहीं होगा। अनरजिस्टर्ड डीलर से सामान खरीदा है ना, goods purchase from unregistered dealer, हाँ तो अनरजिस्टर्ड डीलर से सामान खरीदा है, इस पे कोई आईटीसी वगैरह नहीं होगा, तो पचास हजार है ये, इस पर मेरे को टैक्स थोड़ी देना होगा। अनरजिस्टर्ड से मैंने खरीदा पचास हजार का सामान, ठीक है, तो इस पर मुझे टैक्स थोड़ी देना होगा, इस पर मुझे टैक्स नहीं देना होगा। Received for services by way of labor contracts for repairing single residential unit otherwise and part of residential complex, पचास हजार रुपए, ठीक है। रिपेयर्स के लिए, अब रिपेयर्स के लिए तो ये आपका क्या हो जाएगा, received by way of, received by way of services by way of labour contracts. मैंने लेबर कॉन्ट्रैक्ट्स वाली सर्विसेज दी, मैंने पहले अलग ही बोल दिया था, मैं पता नहीं क्यों इसमें ऐसा आ गया था कि इनपुट है ये, ठीक है। मतलब मैंने सर्विस सप्लाई की, received for services by way of labour contracts, मतलब received for, received services by way of labour contracts नहीं, received for services of labour contracts, मतलब मैंने लेबर कॉन्ट्रैक्ट्स की सर्विसेज प्रोवाइड की और उसके लिए मुझे पचास हजार रुपए का पेमेंट मिला। तो आई एम द सप्लायर, तो I am the supplier, intra state supplier, तो इस पर मैं जीएसटी पे करूंगा। पचास हजार रुपए ये है, पचास हजार रुपए था ना, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ये कितना हो गया नाइन थाउजेंड, ठीक है सर, ये हो गया नाइन थाउजेंड। उसके बाद professional fees paid to Miss Uddhadi located in non taxable territory. तो अगर मैं नॉन टैक्सेबल टेरिटरी में किसी को पे करता हूं उस पर जीएसटी मुझे रिवर्स चार्ज में पे करना होता है, ठीक है। Professional fees paid to Miss Uddadhi, मैंने पे की मिस उद्धि को प्रोफेशनल फीस, लेकिन वो नॉन टैक्सेबल टेरिटरी में थी, वो नॉन टैक्सेबल टेरिटरी में थी, तो इस पर जीएसटी में मेरे को रिवर्स चार्ज में पे करना होगा, ठीक है। तो पचास हजार पर आई, एक तो आईजीएसटी लगेगा, और मुझे रिवर्स चार्ज में पे करना होगा। ठीक, टोटल कितना आता है? अट्ठारह हजार प्लस चार हजार पांच सौ, तो बाईस हजार पांच सौ सी जी एस टी, अट्ठारह हजार प्लस चार हजार पांच सौ तो सेम ही है, बाईस हजार पांच सौ S G S T, I G S T नौ हजार और टोटल फिफ्टी फोर थाउजेंड। ठीक है सर, टोटल इज फिफ्टी फोर थाउजेंड। अब बस एक क्वेश्चन बचा है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, उसको आप लोग अपने आप से कर लेना, मैं उसका सॉल्यूशन डाल दूंगा। डेढ़ घंटे की अच्छी खासी क्लास हो गई है हमारी। मैं आपको फटाफट से बता देता हूं unacademy प्लस का Subscription कैसे लेना है। इसी के साथ हमारा Input Tax Credit भी यहां पर खत्म हो जाता है। ठीक है, तो सीधा मैं आपको दिखा देता हूं unacademy प्लस का Subscription कैसे लेना है। उसके लिए आप unacademy की वेबसाइट पर आएंगे। unacademy की वेबसाइट पर आने के बाद आप बिस्किट्स खाएंगे, स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करेंगे। स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आप अपना गोल सेलेक्ट करेंगे ca, फिर इंटरमीडिएट। CA Intermediate पर जाने के बाद आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा। खुल जा मेरे भाई। Subscription प्लान्स पर आप आओगे। Subscription प्लान्स पर आने के बाद आपके सामने तीन ऑप्शंस आएंगे। आप यहाँ पर गेट प्लस पर क्लिक कर देना। गेट प्लस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर मेरा कोड डाल देना NISH10 और अप्लाई कर देना, आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, तो that's it and thank you so much. Input tax credit भी हमारा खत्म हो चुका है। कल हम लोग रजिस्ट्रेशन करेंगे। ठीक है, कल हम लोग रजिस्ट्रेशन वाला चैप्टर करेंगे। एक ही क्लास लगेगी। इनिशियल शेड्यूल में भले ही दो दो क्लासेस शेड्यूल थी रजिस्ट्रेशन की, बट आई थिंक एक क्लास में रजिस्ट्रेशन का काम हो जाएगा आराम से। ठीक है, तो uh, हो सकता है अगर थोड़ी सी एक्सटेंड हुई तो एक्सटेंड हो जाएगी, बट एक क्लास में बहुत आराम से रजिस्ट्रेशन का काम हो जाएगा। So tomorrow will be completing off with registration as well. ठीक है, thank you so much everyone, take care, अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।